नमस्कार आपका बहुत-बहुत स्वागत है खरास सौदा में मैं हूँ शिष्टी शर्म, मेरे साथ मेरे सहीयोगी अभिशेक और अगले धाई गंते हम इस शो में तमाम स्टॉक्स और सेक्टर्स के बारे में चर्चा करेंगे जहां पिद दिखेगा आज के लिए आक्शन और आक्शन भरपूर है क्योंकि हम देख रहे हैं कि ग्लोबल बाजारों में जो सपोर्ट है वो फिलहाल बरकरार है अमेरीकी बाजारों से कुछ बड़े मैक्रो डेटा आने की त्यारी है और उसके पहले भारते बाजार कल एक छुट्टी भी लेते में नजर आएंगे और इस बाजार के लिए आज एहम रहेंगे तो सबसे पहले यूएस मारकेट की बात करें तो निशलिस तरों से रिकवरी आई है गिफ निफ्टी असी अंक उपर अभी फिलहाल दिख रहा है और कमोर्टी मारकेट में भी आक्शन भरपूर है सोने ने फिर बनाया है नया शिकर ब् ग्रेड आया है विदानता पे वो फोकस में रहेगा अंटी की पॉस्टिव रिपोर्ट है एटल पे 25% मौझदा स्तरों से उपर के वो टाकेट्स दे रहे हैं साथी गोधरिश प्रॉपर्टी पर भी बुलिश ब्रोकरिश रिपोर्ट आई है लूपिन पे भी नज़र रख कि हम उम्मीद कर रहे हैं तो यह देख बजार के हैं ट्रिगर जहां पर आज रहेगी नजर पर इसके अलावा बात करते हैं कि ग्लोबल बाजारों से क्या कुछ संकेत मिल रहे हैं और अभिशेक कलम ने देखा कि निश्लेस तरों से एक अच्छी रिकावरी जरूर आई पर अभी फिलहाल थोड़ा सा वेट अन वाच के मूड में लग रहे हैं ग्लोबल बाजार कास तोर से डाव जून्स फ्यूचर क्योंकि एक एहम डेटा आने की त्यारी है और उसके पहले हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी शान्ती जरूर है डेफिनिटली शिष्टी आज यूएस सी पियाई के आकड़े आएंगे उसके पहले थोड़ा से वेट वाच के मूड में बाजार जरूर रहेंगे लेकिन कल रेवंड भूट अच्छा था करेकरेवड डाउ निचले सरों से 300 अंकों की रेकवरी दिखाई हालां कि हलकी से लाल शान ने बंद हुआ लेकिन लाल शान को नहीं देखेंगे हम देखेंगे रेकवरी को के रेकवरी कितनी स्ट्रॉंग रही है आज हलांकि जो आंकड़े आएंगे वो आएंगे CPI में अंगाई दर के आंकड़े आएंगे कुरूड के इंविंटरी के डिटा आएंगे अमेरिका में इसके लावा US FED के मिनिट्स भी आज हम आते हुए देखेंगे तो ये नज़र रही गी अमेरिका में लेकिन इस्टिक और S&P हर निशान में जाके बंदू है रिकावरी वहाँ पर भी बहुत अच्छी हमने देखी है हलांकि जो बड़ी जो टेक कंपनीज हैं वहाँ पर थोड़ा समने दबाव देखा है इन्वीडिया के शेर में 2% के आजपा से ग्रावट रही है मेटा और नेट्फलिक्स के शेर पर भी अमेरिका में दबाव दिखा लेकिन इसी तोर पर S&P मेहंगाई के आकड़े आज आएंगे और इन आकड़ों से कहीं कहीं ये साफ हो जाएगा कि US FID का डिरेक्शन क्या होता है क्या जून में रेट कट के सिनेरियों बनते हैं या फिर पूरी तरह से खारीज वाते हैं अगर महंगाई अलेवेटेड होती है तो फिर शायद रेट कट को लेकर थोड़ा लंबा इंतजार करना पड़ेगा अब इनकी बाज़ारों में हलांकि मार्स CPI में करीब पॉइंट 3% की बढ़त का अनुमान है मन्थ औन मन्थ बैसिस पर अगर हम इश्या के बाज़ारों की बात करें तो हम देख रहें कि जापान की कॉर्परिट महंगाई दर में लगातार तीसरे महीने बढ़त है और पॉइंट 3% की बढ़त हमने देखी है वहीं अगर बॉन्ड इल्ड और कूड की अगम संकेतों की बात करें तो बॉन्ड इल्ड महंगाई के आंकोडों से पहले हम देखने की 4.4% की नीचे है लेकिन सोना लगातार रेकॉर्ड बना रहा है अच्छी बाइंग हो रही है और कॉमिक्स पर भाव है 2370 डॉलर के आसपास दरासल एशिया में सिंट्रल बैंकों के तरफ से सोने की मांग बढ़ी है हलांकि कुरूर में हम देखने की हलकी सी नर्मी है भाव जो है 89 डॉलर के आसपासी कारबार कर रहे है लेकिन एशिया से जो क्यूज है जो संकेत है वो मिक्स्ट है गिफ्ट निफ्टी हम जरूर उपर देख रहे हैं करेब करेब 85 अंक उपर है बाइजार 820 के आसपास का आकड़ा हम देख रहे हैं लेकिन जापान और कोरिया के बाजार में हम आज कमजूरी देख रहे हैं लेकिन एक एहं बाजार जिससे हम संकेत लेते हैं वो है होंकों का बाजार होंकों के बाजार में आज हम मजबूती देख रहे हैं तो Gift Nifty उपर है, Hong Kong का बाजार उपर है, Dow और Nasdaq में Lower Level से Recovery अच्छी है, Crude थोड़ा सा नरम हुआ है, लेकिन Futures हम देखने की हलके-लके Support या फिर Negative बाइस के साथ Dow और Nasdaq Future कारबार कर रहे हैं, तो overall अगर हम संकीतों की बात करें, तो संकीत आज ठीक ठाक है, Positive Opening की, एक Gap Up Opening की हम उबिद करके आज चल सकते हैं, 22,800 के उपर इस वक्त गिफ्ट निफ्टी कारबार कर रहा है, गिफ्ट निफ्टी से तो पॉस्ट संकीत मिल ही रहे हैं, पर आज के लिए काफी एहम होगा देखना, कि कल जिस तरीके का हमने निफ्टी में रिवर्सल देखा, कि आज वो रिपीट तो नहीं होगा, क्योंकि कल एक चुटी है और उसके पहले किस तरीके से बाजार का रुख रहता है, वो भी समझेंगे, और कल जोब हमने देखा कि निफ्टी बैंक भी उपरी स्तरों से थोड़ा सा हलका जरूर हूँ था, आलग कि गिफ्टी आज पॉस्टिव संकेत जरूर दे रहा है, पर ध्यान रखे कि आज निफ्टी बैंक की weekly options expiry भी है, तो कहां पे होती है वो expiry वो भी जरूर हम ध्यान में रखेंगे, इसके अलावा कल अगर हम देखे तो metals में काफी एक अच्छा action था, हिंडाल को में भी एक अच्छी तेजी थी और आज metals पे हम खास तोर से ध्यान रखेंगे, क्योंकि विदानता पे CELSE का एक काफी अच्छा upgrade आया है, rating भी बढ़ाई है, लक्ष भी बढ़ाई है, और Jeffries की भी positive report आई है, और साथी साथ कई सारे metal counters जिस पे उन्होंने लक्ष बढ़ाया है, तो एक एक करके अपने experts के साथ उस पे चर्चा जरूर करेंगे, पर पहले index की बात, और अब चलिए समझ लेते हैं कि index में किस तरीके का data build-up हो रहा है, कहां पे आपको, कौन से levels पे आपको play करना है, nifty, bank nifty के लिए क्या होनी चाहिए रननीती, और ये सब जानने के लिए हमारे साथ, हमारे साहियोगी आज अंच जुड़ चुके हैं, आज डिंपी नहीं है हमारे साथ, तो अंच से समझेंगे किस तरीके का build-up हम देखें हैं, अंच तो सबसे पहले बताइए कि किस तरीके से FIAS और DIAAS की positioning है, और इस positioning को देखते हुए, निफ्टी में क्या levels हैं जिसको watch out करना है, जिए बिल्कु सबसे पहले तो अगर हम निफ्टी का चार्ट देखें, पिछले सेशन में निफ्टी ने record है का search हुआ तो है, लेकिन उपनी से करीबन 100-120 points की गिरावट भी नजर आई, लेकिन अगर चार्ट में देखा जाया तो यह जो 22,555 का level यह काफी एक एहम resistance के तौर पे पहले आक्ट कर रहा था और अभी यह support के तौर पे आक्ट कर सकता है, तो जब तक यह level नीचे के तरफ प्रोटेक्ट है, तब तक थोड़े लंबे समय में हम index में positive रह सकते हैं, जो option traders है, वो expect कर रहे हैं कि आगर nifty यहां से ऊपर जाता है, तो यह 22,800 के आसपास एक selling pressure आ सकता है, तो इसको एक resistance के तौर पे मान सकता है, दूसरा resistance 22,900 के पास expect किया जा सकता है, इंडेक्स futures में भी देखें, तो पिछले session में FIS ने longs कुछ 20,000 कॉंट्रेक्ट से बढ़ा है, शौट्स भी करीबन 7,200 कॉंट्रेक्ट से घटा है, जिसके चलते हम देख रहे हैं, जो टूटल FIS long position है, वो 45.3% से बढ़ कर 50.8% हो गई है, यह कुछ 55 sessions बाद हम देख रहे हैं कि FIS long position 50% के ऊपर जा चुका है, जो कि काफी positivity नजर आती है FIS के तरफ से. और राइट, तो यह थी positioning Nifty 50 की परंच, बैंक Nifty के लिए कौन से डेटा पोइंट सामने आ रहे हैं? जो बिल्कुल Nifty Bank का भी चार्ट देखे, तो यह पाच्वा सेशन था जब हमें लगादार इसमें खरीदारी नजर आई, लेकिन इसका चार्ट देखे, तो एक upward sloping channel बना हुआ है, जिसके पास में अभी नजर आ रहा है Nifty Bank, यह कुछ 49,000 का लेवल है, जहां पे हमें कहीं प कुछ 1.6% से घटावा नजर आ रहा है, तो एक mild shot covering सा दिख रहा है, जो कि एक थोड़े सी positive sign भी है, इंडेक्स options में देखा जाए, तो call rating हो रही है बहुत strongly 48,900 के लेवल पे, जहां पर traders expect कर रहें कि यहां पे एक selling pressure आ सकता है, तो cool मिला कर देखे, तो चार्ट पे हमें 49,000 पर resistance दिख रहा था, options में 48,900 पर उन्हें resistance दिख रहा है, तो यह कुछ 100 point का range है, जहां पर हमें selling pressure देख सकती है, अगर निफ्टी बैंक यहां से ऊपर जाता है, तो 49,000 पर resistance है, निफ्टी बैंक के लिए, लेकिन बढ़िया हमने तीजी देखी है, रिकॉर्ड भी बने हैं, लेकिन जो लेविल्स अंश ने आपको बताए हैं, निफ्टी के लिए और निफ्टी बैंक के लिए, उस पर आप नजर जरूर बना के चलिए, एफाई से संके ठीक तो आपको जरूर बिकवाली का थोड़ा थोड़ा आखड़ा देखीगा, क्योंकि 8 अपरेल को 685 करून की नेट सेलिंग थी, 9 अपरेल को 593 करून रुपे की आने के करीब 500 करून रुपे के आसपास की सेलिंग हमने देखी है, और डियाइइज के बात करें, तो लगातार म आखड़े देखेंगे, तो निश्ची तोर पर बहुत ही मजबूत है, करेब-करेब 25,000 करून रुपे की बाइंग की FIs ने इंडेक्स आप्शन में, इंडेक्स फूचर्स की बात करें, तो 2484 करून रुपे की और स्टाक फूचर्स की अगर हम बात करें, तो 1,022 करून हो गई है, साथ, और जो कोई भी शेयर बाहर नहीं आया है, कल सेकर हम तुलना करें, कल चार तीन शेयर थे, चार शेयर थे, आज हम देखने की चार शेयर और एड हो गए है, एकसाइड, हिंद कॉपर, आइडिया और इंडिया सेमिंट, यह नए बैन में शले गए हैं, तो जी है, यानि की साथ शेयर आज बैन में कारवार कर रहे हैं, एफनो के बैन में, तो यह आप नजर जरूर बना के चलिएगा, एफनो के स्टॉक्स में, लेकिन चले, एकस्पोर्ट को जोड़ते हैं, हमारे साथ जुड़ गए हैं, संतोश मीडा हैं, सोनी पतनायक हैं, और राहुल घोश जोड़ गए हैं, संतोश जी, सोनी जी और राहुल जी, आप तिनों का बहुत शुक्रिया, स्वागत 1300 देशवर, सोनी जी शुरुवात आप से करना चाहेंगे, कल भी हमने देखा कि जहां से शुरुवात हुई थी, वहां से बढ़ियां वाला हमने रेकवरी निफ्टी पर देखी थी, आप ही बताइए कि हलांकि हमने क्लोजिंग थोड़ी से नीचे जाके देखी, यह बताइए कि आज के लिए संकेत आपको कैसे दिख रहे हैं निफ्टी को लेकर, क्योंकि 22,650 के नीचे की क्लोजिंग है, कल हमने 22,750 के उपर के इस तर देखी, य आज के लिए संकेत कैसे हो और किस तरह से ट्रेट करें निफ्टी को या फर निफ्टी वैंक को? को वो नजर आया है, बट ऐसा बहुत ज़ादा पैनिक करने का भी वो संकेत हैने, बिकास ओल्दो वो उसने 22,800 के आसपास से एक प्रॉफिट बुकिंग सेलिंग देखा है, सपोर्ट ही टेस्ट किया है कल 22,600, 22,500, दोनों के रेंज पे बहुत स्ट्रॉंग सपोर्ट अभी को उसके नीचे आने नहीं देंगे, आज वीकली एक सपाइरी एक रेंज लग रहा है, 22,550 से लेकिón 22,800 तक एक रेंज बन सकता है, अगर 22,800 को आज भो आज कर पाता है, तो आपका ये वीकली एक सपााइरी रेंज एक्सट देंद हो सकता है, पैस अग्र 50,500, 22,600 रहा है जहां पर सबसे maximum call writers present है so एक बार वो level को test करने के लिए जरूर आ सकता है nifty and आप इसको hold कर सकते हैं position in fact कल के गिरावट में बहुत अच्छी एक opportunity थी re-initiate करने के लिए longs 20 to 500 stop loss के साथ आप nifty में longs hold कर सकते हैं 23,000 23,200 का एक target यहां पर बन रहा है और nifty को most likely lead करने के लिए bank nifty ही आएगा because bank nifty का data बहुत strong है और bank nifty में अभी just उसमे breakout दिया है in fact आप bank nifty का अगर एक देखेंगे formation एक higher lows, higher close का formation बनाते जा रहा है वो एक positive trend है और bank nifty बहुत महीने उसे underperform किया है so इस महीने bank nifty lead कर रहा है aggressive rollovers है bank nifty में longs के तरफ so bank nifty काफी strong है आपको 50,000 plus levels भी नज़र आ सकते है so most likely bank nifty lead करेगा जिसके वज़े से nifty भी अपने congestion zone से उपर आ सकता है ठीक है तो इस तेजी में bank nifty lead करेगा overall अगर momentum देखे बाजार का view तो positive ही नज़र आ रहा है थोड़ा बहुत जो correction आया उसमें आप तेजी करके चल सकते हैं और इस तेजी को lead करेगा bank nifty तो यहां पर भी आप खेडारी का trade ले सकते हैं 50,000 के levels जो अगले हैं वो दिखाई दे रहे हैं और nifty है अगर आपके पास तो hold करके चलिए फिलाल fresh खेडारी मत कीजिए लेकिन जिनके पास है वो अपने stop loss ट्रेल करते रहें और खेडारी करके चलिए चलिए अब आगे पड़ते हैं कुछ trading ideas भी ले लेते हैं अपनी experts से हमारे साथ संतोर जी भी मौजूद है और राहूल घोज भी हमारे साथ बने हुए संतोर जी तमस्कार बताए आज आज आपके trading ideas क्या होंगे यस फस्ट फॉल गूद मौनिंग एवरिवन तो मेरे जो दो trading ideas हैं दोनों में दो चीज़ कॉमण है पहला दोनों ही commodity segments से relate करते हैं पहला दोनों में आज रोक्रेज अप्रेट्स आया पहला तो जिसे हम जान रहे कि बड़ी तेजी बनी हुई है और वेदान्ता में आज CLSS का अप्रेट भी आया और टेक्निकली भी देखे तो एक बहुत ही अच्छा प्रेकाउट आने की तयारी है मुझे लगता है कि हम मोमेंटम और बढ़ते दिखेगा और immediate basis 360 के टार्गिट देखने को मिल सकते है तो किसी का पोजिशनल नजरी है तो मुझे लगता 400 रोपे के उपर के लेवल भी आसानी से देखने को मिलेंगे और similar theme अगर जिस आप से commodity market momentum में उसका फाइदा M6 के share को मिलेगा यहां भी एक अच्छा प्रेंड लाइन का breakout आया है कल अच्छा price volume action देखने को मिला है और यहां पर आज मोतिला लोसवाल का एक update आया है यहां पर 3800 का target रहेगा and 3700 का stop loss रहेगा आपको technical के साथ साथ क्या कुछ fundamental of brokerages की report है वो भी बता दी तो पूरी तरीके से त्यारी करके आया है संतोष जी के कहां पर आपको technical breakouts दिख रहे हैं और उसके पीछे के तर्क भी वो आपको बता दी कुछ समय में जो reports की चर्चा कर रहे थे या जिकर कर रहे थे उनकी क्या कुछ details है in brokerage houses का क्या कुछ कहना है वो भी हम आपके सामने जल्द ही रखेंगे पर उससे पहले राहुल very good morning बताइए आज की कौन सी रहेंगे आपकी topics नमस्ते और good morning तो markets थोड़ा सा overvalued है according to me तो दोनों stocks जो मैंने चूज किये हैं वो all time high या बहुत strength जिस stocks में है उन counters को मैंने चूज किया है पहला है Maruti again all time high के आसपास trade कर रहा है 12,950 के उपर long कीजेगा current market price 12,900 है 12,050 के उपर long कीजेगा stop loss होगा 12,400 और target होगा 13,800 दूसरा है BEL again higher highs higher lows बहुती strong stock है current market price पे long कर सकते हैं stop loss होगा 2,21 और target होगा 238 तो दोनों long BEL और Maruti ठीक, BEL और Maruti, BEL का share लगातार बार बार हमारे experts की तरफ से recommend हुआ है और राहूल जी की तरफ से लक्ष जो है 249 रुपे का यानि की मौझूदा जो price से उसे 11 रुपे उपर का stop loss से 221 रुपे का यानि की 7 रुपे नीचे का सुनी जी आपके shares कौन से हैं, आप क्या खरीदने की से ला दे रही हैं आज या विशेग जी आज मेरा एक index पे buy है, वो है bank nifty FIS की long short positioning अगर हम देखेंगे तो परसो तक 43% आ गया थे कल के day में 51%, काफी dramatic shift हुआ है और बहुत aggressive positions bet हो रहे हैं bank nifty में, so यहाँ पे पहला मेरा index पे trade ही रहेगा straight, bank nifty मुझे काफी strong लग रहा है, यहाँ से 48,000 का बहुत strong support है, अगर हलकी सी बे decline आपको नज़र आते है towards 48,500, 48,600 वहाँ पे आप buy कर सकते हैं, 48,000 का stop loss maintain कीजे, target रहेगा 50,000, in fact 50,000 को cross भी कर सकता है, और अच्छा positional target मुझे towards 52,000 भी bank nifty में नज़र आ रहे हैं, बट अभी के लिए risk reward ratio के अनुसार में 50,000 का लक्ष यहाँ पे देना जाहूंगे, so यह है पहला trade, दूसरा trade है MCX पे, 3rd April को मैं ET Swadis पे, MCX पे एक recommendation दिया था, 3600 के level पे, 3500 का मेरा stop loss था, और पहला target था 3700, 3740, जो कि कल की day में वो hit हुआ है, targets achieved हुए है, but यह clearly मैंने mention किया था कि MCX for the entire April series, एक 4000, 4100 levels को test कर सकता है, stock of the series भी बन सकता है, MCX में काफी अच्छे से कल long built positions बेखेने को मिला है, plus वो जो एक congestion zone था, 3630, 3620 के range पे, उसको काफी अच्छे से, you know, success को लिए break भी किया है, उसके उपर यह आपको वो run-up देखने को मिला है 3700, so यहाँ पे MCX का में targets extend करना चाहूँगे towards 4000, और आप stop loss trail कर दीजे, जो पहले 3500 था, अभी 3580 पे उसको trail करते लेके आईए, और 4000, 4100 targets को इसको extend किया है, तो इसको hold कर सकते हैं, ठीक है, MCX और Nifty Bank है, सुनी जी, अगर थोड़ा सा Nifty Bank वाली चर्चा को आगे बढ़ा हैं, कलम ने देखा था, कि ICCA Bank से अच्छा support मिला था, और बिना HDFC Bank के support के भी, जो हमने high scale level उसमें देखे हैं, अगर आपसे मैं stock specific अगर बात करूं, कि private banking में क्या आपको सही लग रहा है, ICICA Bank, SDFC Bank, या फिर Axis Bank, इन तीनों में से सबसे बहते हैं आपको किसके लग रहा हैं? तीनों private banks में काफी strong है, बट अगर हम specifically breakout के नजर से भी देखना चाहेंगे, तो पहला stock बनता है ICICA Bank जहां पे clear breakout कल आया है, ICICA Bank है कल 1100 के उपर close दिया है, option chain breakout यहां पे आ गया है already, इन फाक्ट technical charts पर भी अच्छा breakout है, तो ICICA Bank यहां पे आप hold कर सकते हैं, 1150, 1160 का एक target बनते हुई नजर आ रहा है ICICA Bank में, support काफी multiple support है, बट crucial support stop loss के तौर से आप यहां पे 1080 का stop loss maintain कीजे, 1150 target रहेगा, second stock जो private banks में अच्छा है, वो है HDFC Bank, HDFC Bank भी काफी strong है, in fact, lead भी करेगा, थोड़ा सा दीरे चलता है, एक दिन चलता है, फिर दो दिन शान बैठता है, बट HDFC Bank का, अगर हम option chain, option metrics को read करने चाहें, तो काफी strong है, यहां से current level से HDFC Bank 1600, 1620 levels के target नजर आते हैं, and multiple support बन गए हैं, बट मेरे ख्याल से अभी 1530, 1520 के range पे जितना crucial support बना हुआ है HDFC Bank में, वो काफी strong है, risk reward ratio काफी favorable है, आप 1520 stocks के साथ, HDFC Bank भी buy कर सकते हैं, 1600, 1620 target के लिए. ठीक है, 600, 600, 600, 20 के targets आपको HDFC Bank के लिए. लेकिन stocks news आपको बस थोड़ी दिन बताएंगे, हमारे सयोगी हमारे साथ जोड़ गे हैं, लेकिर राहुल जी, कल बाजार जो नीचे आए उपर से, उसके पीछे की वज़े यह रही कि Reliance का support गायब था, हमनी 1.5% के आसपास की हमनी कल Reliance में गिरावट देखी. Reliance आपको कैसा लग रहा है फिलहाल इस तरपर, और ये buy on dips वाला share है Reliance, या फिर अभी और नीची ये जाएगा, और थोड़ी बहुत shorting की opportunities में बन सकते हैं, आपका क्या मानना है? So, दोनों nifty और Reliance में आज का candle, जो follow through candle है, कल की candle का बाद, वो बहुत ही important है, अगर आपको एक red candle, या एक bearish candle देखनी को मिलता है, मैं index की बात कर रहा हूँ, और Reliance की भी बात कर रहा हूँ, तो there can be short term follow through, 3-4% का और downside आपको मिल सकता है, support Reliance का next 2800 के आसपास है, तो जो 4-5% दूर है current market price, तो आज का follow through candle के बाद, डिसाइड कर सकते हैं, कि एक छोटा सा correction हो सकता है, या कल का reaction बस एक नीज़क reaction था, और अप्टरेंड फिर से continue करेंगे हैं, चीक है, तो यह है सलार Reliance पर, लेकिन पिछली कुछ समय से हम देख रहे हैं, मेटल स्टॉक्स फोकस में बने हुएं, थोड़ दे बाद हम आपको brokerage reports भी बताएंगे, क्योंकि आज मेटल स्टॉक्स काफी ज़ादा फोकस में हैं, कवरेज अच्छी निकल कराएंगे हैं, पॉजिटिव रिपोर्ट्स हैं सारी की सारी, संतोज जी, यही जो मेटल स्टॉक्स हैं, लगातार चल रहे हैं, एक तेजी बनी हुई है, अब भी हमने देखा था हिंदुस्टां को पर हिंडाल को जैसे स्टॉक्स, नाको जैसे स्टॉक्स, शांदार तीजी हैं पर देखने को मिल रहे थी, अब भी क्या कहीं मौके आप देख रहे हैं, एंट्री लेने के लिए तेजी और कितनी आगे कंटीनिव रह सकती हैं, क्या व्यू बन रहा है आपका ओवराल मेटल स्पेस पर? नई, मेरा व्यू मेटल स्पेस पर काफे बुलिश है, और यह मन्त के अलावा पुरा इंटायर एर मुझे लगता है, मेटल और प्रिशियस मेटल दोनों का रहेगा, तो मेटल स्पेस की यह तेजी बड़ी तेजी रहने वाली है, तो अभी हम अरली फेज में है, तो यह जो तेजी है बड़ी तेजी रहेगी, अब अपने हाई को क्रॉस करने की तैयारी में है, तो यहाँ पर और तेजी आना बाकी है, तो अभी स्टील स्टॉक्स में तनी तेजी नहीं आई है, इस्पेसली जो अलुमिनियम और जिंक और कॉपर से लेटेड़ से वहाँ तेजी है, तो मुझे लगता है कि हिंडाल को पर नज़र रखे, यहाँ 640 के टागेट देखने को मिल सकते है, और हिंद कॉपर जिसमें कल 10% का एक सर्कीट लगा था, मुझे लगता है वहाँ तो अभी भी काफे ज़्यादा पोटेंशल है, तो हिंद कॉपर पर आप नज़र रखे, अभी भी यहाँ पर तेजी के मौकें है, शांदार तेजी वहाँ पर भी देखने को मिल थी, लेगिन और तेजी के लिए एंट्री ले सकते हैं, सोजी जी अपोलो हॉस्पिटल पर क्या सला देंगी, अब कल तो अच्छी तेजी थी और निफ्टी का टॉक गेनर भी था, आखरी कुछ घंटों में काफी शांदा बाएंगा इए अपोलो हॉस्पिटल तीन परसेंट उपर की क्लोजिंग दिये, अभी भी क्या तेजी करके चल सकते हैं अपोलो हॉस्पिटल में? पूजा जी, कल इन फाक्ट आपी के शो के ओप्शिंस के चैंपिन में हमने रेकेमेंड किया था अपोलो हॉस्पिटल पे 6600 कॉल ओप्शिं जो की अल्मोस्ट टार्गेट वा है, बट विव काफी पॉजिटिव अभी भी लग रहा है, 6500 के उपर क्लोस भी दिया है, टेक है, तो अपोलो हॉस्पिटल यहाँ पे आप 6600 के टार्गेट साब ध्यान में रखे, परचली अब आगे बढ़ते हैं और आपको बताएंगे कि कौन से स्टॉक्स हैं जहाँ पे खबरे आई हैं और उन खबरों के दम पे आप आप आक्शन भी देख सकते हैं, अशेशा जुर चुकी है हमारे साथ ही पूरी लिस्ट लेकर, अशेशा वेरी गुड मॉनिंग, बताएंगे कहां पे हैं खबरे आज, गुड मॉनिंग शुष्टी, तो सबसे पहले प्रोटीन इगव टेकनोलोजीज की बात करेंगे, ब्लॉक डील हो सकती है आज के ट्रेडिंग सेशन में, जहां 361 जो पहले IIFL Wealth के नाम से जाना जाता था, वो करीब 21.5 lakh shares आज ब्लॉक डील के द्वारा बेचना चाहते है, पूरी transaction value 245 crores के आसपास हो सकती है, तो प्रोटीन इगव टेकनोलोजीज पर इसके दम पर अपनी नजर रखे, इसके अलावा Paytm की बात करते है, Paytm Payments Bank के Managing Director and CEO सुरेंदर चावला ने अपना इस्तिफा दिया है, उनका मानना है कि career opportunities और personal reasons के चलते उन्होंने ये इस्तिफा दिया है, याद रखे, regulatory challenges के चलते Paytm और Paytm Payments Bank के बीच जो भी agreement थे, वो already terminate हो चुके है, लेकिन उसके बावजूद Paytm पर इस news के दम पर अपनी नजर रखे, इसके अलावा पैसालो digital की बात करते हैं, जहां operational updates आये हैं, FY24 के लिए, सबसे पहले AUM की बात करेंगे, जहाए AUM ने 32% का growth दिखाई दिया, full year FY24 के लिए, इसके अलावा disbursements में भी करीब-करीब 38% की बढ़होती दिखी, co-landing loan distributions की बात करें, तो वो तो nearly double होते हुए दिखाई दिये, full year FY24 के लिए, इसके अलावा कुछ pharma companies की बात करते हैं, तो उसमें सबसे पहले loop-in, जहां company को USFDA से एक drug launch के लिए approval मिला है, ये drug inflammation के लिए काम आता है, और करीब-करीब 128 million dollars की market size है United States पे, तो ये drug launch की approval जो मिला है USFDA से, उसके चलते loop-in पर अपनी नज़र रखे, इसके अलावा, श्याम मेटालिक्स की बात करते हैं, तो कुछ expansion plants आये हैं, company की जो Odisha में facility है, वहाँ पर company ने नया stainless steel plant establish किया है, commission किया है, और ये नई facility की 0.3 million tons per annum की capacity रहेगी, और उसके साथी रखे, company ने middle corp का acquisition अनाउंस किया था last year, वहाँ पर अप company नया land parcel खरीदेगा, अपने expansion plants के लिए, जिसके चलते श्याम मेटालिक्स पर भी अपनी नज़र रखे, शिवालिक रसायन की बात करते हैं, तो यहाँ पर भी USFDA action है, company को साथ observations मिले है, अपनी facility जो भरुज लेकिन company का मानना है कि इस case में कोई merit नहीं है, और company appeal फाइल करेगी इसके लिए, जिसके चलते इंडिया glycols पर भी action देखने को मिलेगा, last में 5 star business की बात करते हैं, तो कल block deal हुई थी, जहाँ पर TPG Asia ने करीब-करीब 55 lakh shares बेचे, 752 rupees per share के rate पर, तो TPG Asia ने अपना stake बेचा है 1.9% stake बेचा है, जिसके चलते 5 star business में भी action देखने को मिलेगा, और राइट, बहुत बहुत शक्रिया, शेशा है, पूरी लिस्ट सामने रखने के लिए, एके करके हमारे export से भी कुछ counters पर चर्चा करेंगे, पर उससे पहले आईए समझते हैं कि brokerages की नजर कहाँ पे है, कहा स्टॉक पर और उन्हें खरीदारी की recommendation दी है, target price 700 रखा है, अगर current market price देखा जाए तो कुछ 525, 521 पर है, तो यहां पे वार 34% का up move देख सकता है, उनका कहना है कि healthy balance sheet के चलते, stock में काफी positivity नजर आ रही है, साथी साथ वो कुछ 21% EBITUS AGR expect कर रहे है, 523 से 526 के बीच, इसके साथ साथ गोदरिश properties भी focus में है, जेफरीज ने report निकाली है, stock बर और उन्होंने buy की rating को बरकरा रखी है, हाला कि target price को बढ़ा दिया गया है, 2700 से बढ़ा कर 3175 कर दिया गया है, और उनका कहना है कि FY24 में जो sales में बढ़ोतरी हुई है, वो momentum continue होने की उमीद है, साथी साथ जो नए project है, उसके कारण margin में भी काफी improvement आ सकता है, MCX पर भी report है और ये मोतिलाल उस्वाल के तरफ से है, उन्होंने अपनी neutral की राय को upgrade करके खरीदारी की राय दे दी गई है, target price भी 3940 से बढ़ा कर 4300 कर दिया गया है, और उनका कहना है कि new product launches के वज़े से growth में काफी अच के तरफ से और इन्होंने buy की rating दी गई है, target price 1505 दिया गया है, current market price देखा जाए तो 1200 के आसपास है, तो यहां पे कुछ 25 का up move देखा जा सकता है, उनके हिसाब से tariff hike के वज़े से भारती air tail काफी लाब में रहने की उमीद है, और साथी साथ 5G rollout होने पर capital expenditure गिरने की उमीद है, जिसके कारण free cash capital आ सकता है, जिसके वज़े से stock में भी काफी अच्छी positivity नजर आ रही है, आखिर में metal share पर बात करते हैं, जेफ्री ने काफी अच्छी positivity, positive report निकाला है metal share रुपे, उनका कहना है कि global PMI की improvement से पूरा optimism दिख रहा है metal share रुपे, एक बर इसकी list भी देख ले पर 900 कर दिया है, टाटा स्टील पर भी ये बाइकी रेटिंग है, टागेट प्राइस को 165 से बढ़ा कर 200 कर दिया है, हिंदाल को पर भी बाइकी रेटिंग बरकरार है, और यहां पर भी हमें target प्राइस जो है, वो 610 से बढ़ा कर 700 करते हुए नजर आ रहे हैं, तो जेफ्र सुदेश के एदिटर इंचीफ, निकुंच ताल्मिया जी जोड़ चुक है, निकुंच वेरी गुड मॉर्निंग, और गुड मॉर्निंग तो गिफ निफ्टी की भी दिख रही है, कल एक सेल-off के बाद आज थोड़ा पॉस्टिफ संकेत जरूर दे रहा है, पर खास तोर से आप से मेडल्स पे राय जानना चाहेंगे, कि कैसे पोजिशन करें अपने आपको, क्योंकि हम देख रहे हैं कि प्रिशिस मेडल्स में अच्छी रन-अप है, बेस मेडल्स भी कई सारे ओल-time हाईप हैं, और अब ब्रोकरिज भी डॉमेस्टिक मार्केट में काफी पॉस्ट आने वाला था, धीमापन आ रहा है, मगर इतना जादा नहीं आ रहा है, ग्लूबली अगर आप देखें, इंट्रेस टेट्स पीक आउट हो चुकी हैं, और हमने इस्टॉरिकली देखा है कि जब भी डॉलर इंडेक्स पीक आउट के संकेत देता है, तो उसके मेडल्स हमेश तलवार निकाल करके वाफिस इंट्रेशन के पीछे जाने वाले हैं, इंट्रेशन के पीछे अगर नहीं जाएंगे तो जाहरती बात है, मेटल्स और कमोडिटी इस के आगर कि उनकुछ च चिंता नहीं मिल रही है, स्पेसिफिकली मेटल स्टॉक्स अगर बात करें तो अगर ठीक हो रहा है, तो हो सकता है कि आने वाले समय के अंदर वेदानता जैसा शेयर आउट परफॉर्म करें. दूसरी अच्छी बात जो शौट टर्म के अंदर ही एप्लिकेबल है, वह कि मेटल के अंदर जो कंजंप्शन है, उसके अंदर और और कवला ये ऐलेक््रिसीड़ी बहुत लगती है. और के दाम इतने नहीं बढ़े हैं और कोईले के दाम इतने नहीं बढ़े हैं मगर अंडरलाइंग आसेट्स के प्राइसे जो पेडियूस मैटल है उसके दाम भड़ चुक हैं जिसकी वज़े से अगले दो कौटर तक realization इन सब मेटल स्टॉक्स के लिए अच्छा रहेगा. Nikol sir, good morning. मैं सोच रहा था कि आप से PTM को लेकर सवाल पूछो, नहीं पूछो, बड़े कश्मकश्म था लेकिन पूछी ले रहा हूँ. क्योंकि खबरें कई सारी हैं. एक तो PTM Payments Bank के MDN CEO सुरेंदर चावलें सिर्फा दे दिया हैं. और PTM के साथ जो भी करार है, उनके सारे के सारे उनों तोड़ लिये हैं, रद्द कर लिये हैं. एक ये खबर है. दूसरी है कि रिटेल निवेश्कों का और mutual fund का जो stake है, PTM में वो कैसा लग रहा है? और यहां से way ahead, आगे की राह कैसी है? क्या करना चाहिए निवेश्कों को? तकि PTM एक बहुत बढ़िया ब्राइंड है. और अगर में PTM की पिछले 10-12 साल की जर्नी देखे तो शायद ही कोई एक इतना चोटा ब्राइंड, इतना बड़ा ब्राइंड बना नहीं है. अब जहां तक PTM की शेर की बात है, देखे साब, हम एक बुल मार्केट में हैं, बुल मार्केट के अंदर more than new psychology भी काम आती है. तो जब कोई शेर गिर जाता है, तो सबको लगता है, सौरबे का शेर 80 रुपे हो गया है, और कितना गिरेगा? 80 का 70 हो जाता है, और ल लेवल पे चर्न आ रहा है. कुछ दिन पहले हम न्यूजरू में बात कर रहे थे कि PTM के अंदर काफी बड़ी attrition हो रही है. तो ये ब्रैंड और ग्रोथ को लेकर के PTM के लिए कुछ कठिन समय आने वाला है. और कंपनी ने जो भी guidance दी थी FI 25, FI 26 को लेकर के जाहिर सी बात है कि अब वो उसको meet नहीं करेंगे. तो मुझे नहीं लगता है कि PTM के अंदर अभी लोगों को invest करना चाहिए क्योंकि इस market के अंदर ideas की कमी नहीं है. अगर आपने एक साल पहले या सबा साल पहले call ली होती जी में PTM में invest नहीं करूंगा, बगर जमाटो में करूंगा, मैं पॉलिसी बजार, नाइका, जमाटो. मैं इसके बाद आप देखिए, एक साल का चार्ट कर प्रोड्यूसर साफ फायर करें PTM versus जमाटो, पॉलिसी बजार वसें नाइका. So, I think, जिन शेहरों के अंदर आपको clarity नहीं दिखती है, तो it is better to wait for the clarity to come. हम अगर एक बड़ी बुन्यादी बात करें, अभिशेक, it is better to play scene rather than playing blind when it comes to a stock like PTM. मैं दुबारा बुलूँगा, scene का wait करें, blind ना खेलें. पेटियम में clarity आने की ज़रूरत है, काफी सारे development हो रहे हैं, लेकिन थोड़ा clarity आने दीजिए, आने वाले कुछ quarter देखने दीजिए, उसके बाद यहां पर कुछ नजरिया क्लियर होता हुआ, आएगा. निकुद सब, reality stocks, property stocks इस पर क्या नजरिया बन रहा है? हमने देखा एक की बाद एक business update भी strong आ रहे हैं, brokerage reports भी positive हैं, तो इस pace में आपका क्या नजरिया बन रहा है? देखे, real estate sector तेजी में है, और realistic stocks तेजी में है, और अगर आप उनको hold करते तो please hold करिये, अगर आप fresh लेना चाहते तो decline का वेट करें, इस market के अंदर मुझे नहीं लगता है कि आपको एकदम 100% capital commit कर दिनी चाहिए, वह समें था March में, वह समें था 2023 के beginning में, 8-10 दिन के capital किसी भी शेतर में commit करने चाहिए, market ज़्यादा गिरेगा नहीं, अगर आप अगर अगर आपने तीन साल का portfolio है, आप तीन साल तक real estate stocks रखना चाहते हैं, प्लीज उनको रखें, उनको बेचिये मत, because यह real estate की cycle होती है, वह 7-9 साल की cycle होती है, पर cycle को भी 3 साल हुआ है, sector में consolidation हो रहा है, bookings अच्छी है, profits अच्छी हैंगे, तो there is no problem, valuations भी ठीक ठाक है, बगर short term पे quarterly updates के बाद अगर आप लेना चाहते हैं, तो मुझे लगता आप गिरावट का थोड़ा वेट करना चाहिए, और मेरा ये भी मानना है, हाला कि मैं contradict करूँग अपने आपको बोल कर गिर गिरावट नहीं आएगी, तो जो छोटी गिरावट आती है, उस पर आपको लेना चाहिए, अगर आप एक market का view बनाना चाहते है, तो मेरा view ये है, कि market मुझे नहीं लगता है कि election तक market में कोई बड़ी मंदी आने की उमीद नहीं है, साथ ही साथ देखे तो एक छोड़ा सा pull नहीं चाहिए, आपकी रननीती ये बताने के लिए, पर चलिए, अब आगे बढ़ेंगे और फिर से हमारे महमानों के पास चलेंगे, इस बीच हमारे साथ सनीहा पोदार भी जोड़ चुकी है, उनका स्वागत करते हैं, सनीहा, very good morning, बताईए सबसे पहले, आज के लिए कौ से कम दिखेगी और उसी परस्पेक्टिव को रखते हुए, हमने कोल्टे पाटल पर इनिशेट किया, ये को अपुने बेस्ट कंपनी है, जो की ग्राजुली एक्स्पैंड करी मुंबई और बैंगलरू मार्केट में, लास्ट अगर हम उसकी 10 साल के हिस्ट्री देखे तो ग अगे कुछ सालों में लांच होएंगे, तो ये हमें एक अच्छी विजिबिलिटी प्रवाइड एंड देखे अच्छा प्री यहर्स हमें अच्छा प्री सेल्स देखने को मिलेगा, हम मोर थन 30% कागर एक्सपेक्ट कारें, मोरोवर कंपनी ने बहुत अपने बैलन शीट प और हमने टागेट प्राइस रखा है 700 जो कि मोदान 30% अपसाइड देता है, ठीक है तो रियल स्टेट पे थोड़े से डिप की वेट करिए, बहुत जादा डिप आने की उमीद नहीं है, ऐसा आपको राइ दी गई है निकुछ दालमियाजी की तरफ से और साथ ही अगर स्ट पर आगे बढ़ेंगे और कुछ और काउंटर्स पे जो है थोड़ी सी चर्चा करते हैं, हमारे सभी एक्सपर्ट हमारे साथ मुदूध हैं और एक बार संतोष आपसे जाना चाहेंगे कि आपकी राय जो है मेटल काउंटर्स पे क्योंकि आपने बताया कि कुछ काउंटर्स जो है आपके रेडार पे जरूर है पर उनमें से एक और काउंटर है नालको इसका एक बार चार्ट चेक दीजे क्योंकि हमने देखा कि कुछ PSU खेमों में सेल नालकों में काफी अच्छी तेजी आई एक बार आप बताईए कि ये दोनों कैसे प्लेस लग रहे ह सब्सक्राइब तो आउट करी रहे हैं और टाइम हाई के आसपा स्ट्रेट कर रहे हैं मुझे लगता है मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा 200 के टागेट हमको बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकते हैं 200 क्रोस करता तो शायर इस से भी उपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं जैसे वह बहुत है तो यह सब्सक्राइब तो यह सारे जितने भी मेटल कंटर से बहुत ही स्ट्रॉंग अज़र आरहे हैं और यहां से पची से तीज परसेंट की अपसाइड आसे देखने को मिल सकती है ठेक है तो सेल और नाल को यहां पर दोनों ही काउंटर पर आपको लेवल जरूर ध्यान में रखने हैं मेटल काउंटर काफी वालिटाइल भी रहते हैं पर अब जिस ट्रेंट की हम बात कर रहे हैं वो ट्रेंड कंटिनूड रहेगा ऐसा हमारे एक्सपर्ट का मानना है पर और काउंटर यहां पर भी पॉस्टिव रिपोर्ट आई है अंटिक की तरफ से और सोनी एक बार भारती अटल पर आई दीजे देखे कुछ दिनों पहले ही इस काउंटर ने काफी अच्छा ब्रीक आउट दिया था बारोसो के उपर पर फोड़ा सा री ट्रेस जो है जरूर अगर क्रॉस कर पाता है तो 1220 के उपर पोजिशन लेना बैटर रहेगा और 1220 के उपर वो री टेस्ट कर सकता है 1250 के लेवल्स को तो एक बार थोड़ा सा हलके सब बेट कीजिए अगर 1220 रेस्टेंस क्रॉस होता है तो उसके उपर आप इंट्राडे बेसिस पे भी विउ चाहेंगे और ये विउ अब चाहेंगे सनिहा आपसी काठमांडू में 102 कमरों का पहला होटल शुरू किया है और हम देखने की धिरे-धिरे करके एक होटल के संखिया लगातार लेमेंटरी बढ़ा रही है 139 रुपे क्या आस-पास कभाव है कंपनी आपको ये कैसी ल आइपलाइन बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है और हाली फिलहाल में इसने एक काफी बड़ी होटल उपन की है और इस करके जिससे इसकी जो अबरेज रूम रेंटल से काफी इंप्रूव होते भी दिखेगी और अद दे सेम तैम डिमांड बेंड बेंड होएगी तो जहां ड काफी बॉइंड है अद दे सेम ताम कंपनी प्रीमिम प्रोपर्टीज और प्रीमिम लोकेशन पर होटल लॉंच करने से उसकी जो अबरेज आरा रहे वो भी इंप्रूव होती नजर आरी तो ओवरॉल एर्निंग्स ग्रोथ की विजिबिलीटी बहुत स्ट्रॉंग है और इ ठीक है लेमिन्ट्री पर स्निहा बोलिशे लेगी चलिए कुछ और जबरदस्त ट्रेडिंग कॉल्स हम समझते हैं बाजार पर व्यू लेते हैं स्वागत करेंगे बाजार के एक और महारती संजीव भसीन का वसीन साब गुड मॉनिंग जैम आता दिया आपको सबसे पहले सराप सिये जाना चाहेंगे बाजार पर एक व्यू शेयर कीजी नया रिकॉर्ड तो हम देख चुके हैं निफ्टी पर सिंसिक्स पर निफ्टी बैंक पर यहां से आगे की चाल और कुछ अपडेट्स है तो भ गुड मॉनिंग अभिशेक आपको भी सारे वीवर्स को बहुत-बहुत नवरात्रों की शुब कामना है जैम आता दिया तो देखिया कल भी मैंने आपको कहा था थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक कीजिए मार्केट यहां वालेटिलिटी दिखा रहा है स्टॉक देटा भी आएगा यूएस में जो थोड़ा वालेटिलिटी कर सकता है बट जैसे मैंने का लाज पार्ट ऑफ गुड न्यूज इस इन दा प्राइस हमें अर्निंग्स की वेट करनी चाहिए और वो आईटी कंपनी से स्टार्ट होएगी PCS के बारा तो है तो next week will be a decider अभी क लिए मैं यह कहूंगा कि यहाँ पे थोड़ा सा cash raise करना is not a bad idea लेकिन आप stock specific रहे और hedge करके चले तो बहुत बड़ी है आपको याद है मैंने आपको जोर से चिला के का आता 250-60 में वेदानता आउट परफॉर्म करेगा एक महिने में 28% बड़ा है वेदानता ऐसे ही नेलको 135 135 वाला 100 new high हो गया है तो metals में अभी भी मुझे बड़करार है तेजी लेकिन जैसे मैंने कहा कुछ मेरे picks हैं जो मैं आपको review करना आता चाहूं UPL मैं बहुत दिन से कह रहा हूं कल भी UPL ने 3 month high बनाया है और आपको और बताऊं के sunflower corn और canola prices are up 37% in the month of March ये बहुत जोर से गिर में बहुत बड़िया result आएंगे UPL के तो UPL मैं अभी भी सोचता हूं साड़े 600 का target मेरे को year and new उससे शहत पहले ही आ जाए and I would say this is one of my top specialty chemical contrarian place दूसरा मैंने आपको पहले भी काया इंडिया बूल real estate no brainer है आज जीतु भाई ने भी confirm कर दिया के आगे जाते होए sales और जो उसके domestic targets है record profit आएगा क्योंकि inventory is self-owned है और जैसे जैसे new projects launch होएंगे एक बारी NCLT का merger की news आजाए जो 24 तारीक को है ये share हाथ नहीं आएगा मैं अभी भी 185 का निया टर्म target और 500 का year end target रखता हूँ तीसरा मैंने आपको कहा था आज भी कहता हूँ वेधानता वापिस लीजिए 330 का 18 का stop loss है 375 का target SBI life देखिए insurance is in a very sweet spot surrender value पे जो ambiguity थी वो खतम हो गई और मुझे लगता है 1700 का target SBI life में आ सकता है लेकिन लाज में थोड़ा सा cautious रहूँगा 22-700 की put 165 और 68 के बीच में मिले और उसमें 135 का stop loss रखिए वो 500 तक जा सकती है यह एक आपके लिए hedge है या safety है या एक protection है जो आपको खरीदनी चाहिए क्योंके market यहाँ से turn होई तो थोड़ा सा शाप हो सकता है तो वेदानता पर खरिदारी करने की सलाह है आज SBI life पर भी आप खरिदारी करके चल सकते हैं और आपको निफ्टी में भी एक strategy बता दी गई है कौटर फोर के नतीजे को देखते हुए कौन से सेक्टर कौन से स्टॉक्स पर आप नज़ा रखेंगे बहुत अच्छी बात है बैंक्स में को लगता आउट पर्फॉर्म करेंगे PSUs और लार्ज कैप प्राइवेट बैंक्स क्यूंकि उनका जो spread है वो बहुत अच्छा है और उन्हों ने दिखाया है कि चाहिए cost of money has gone up HDFC जैसे बैंक्स ने rates नहीं बढ़ा है मुझा लगता है वो outperform होएंगे real estate में आपने देखा है record sales आ रहे हैं और वो quarterly numbers में आएंगे और तीसरा मैं आपको फिर कहता हूँ specialty chemical can be a very very big dark horse जहां earnings can actually beat estimates क्योंकि वहाँ expectations बहुत लो है और चाइना की वापसी से metals में भी वापसी तेजी आएगी fifthly होएगा auto और last होएगा capital goods तो in sum यह यह पांचे sectors हैं जिन पर आपको नज़र रखनी चाहिए but मुझे लगता है banks and specialty chemicals can be the dark outliers specialty chemicals जो है dark outliers हो सकते हैं पर बसीन जी मेरा एक सवाल आपसे autos पर यह था देखे कल गुड़ी पढ़वा था नवरातरी का पहला दिन और कई सारे लोग जो है अपनी नई गाड़ियां लेते हैं ऐसे मौके में और पिशले साल से हम देख रहे हैं कि festive season sales जो है वो काफी अच्छे से hold on कर रही है हाल फिलहाल कुछ auto counters फिर से मजबूती में आए है इस समय कोई auto stock जो की आपको अच्छा लगता है और आपको दिखेगा नहीं 13,000 हो गया है अब क्या बोलो 15,000 तो वो भी लोगों को अचंबा लगेगा लेकिन that is possible यहां मेरा dark horse है अशोग लिलेंड मुझा लगता है जिस तरह से उनकी 4A as products and कर रहे हैं अशोग लिलेंड is a 53% market share in the bus market और जिस तरह से bus की expansion है for school, institution and roadways बहुत positive रहेगा मुझे लगता है अशोग लिलेंड is a very very attractive by this price और दूसरा होएगा OEM मदरसन सूमी यह दोनों stocks मुझे बहुत पसंद है as a disclosure यह तीनों stocks हमारे portfolio में much lower level से हैं तो आप अपना diligence करिए लेकिन miss मत करिए थोड़ा बहुत अभी लीजे, correction पर और लीजे बहुत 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 शक्रिया भसीन जी इसी के साथ आपसे अलविदा लेंगे many thanks आज हमारे साथ जुड़ने के लिए markets पर अपना view बताने के लिए और साथ अपने stock ideas भी share करने के लिए चर्चा जारी है तो आपसे सवाख होगा यह जो summer से जुड़े जो stock है जी जे तो जो theme प्ले आउट कर रही है इसमें काफी सारे traders और retail investors इसे जुड़े stocks पर भी नज़र रखे हुए हैं अगर किसी को इसी trend को ध्यार में रखते हुए किसी को अगर नज़र रखनी हो तो कहां पर focus होगा क्योंकि हार फिलाल में काफी सारे reports देकी stocks भी चरना है वोल्टा काफी जादा focus में इस बीच तो आपका क्या नजरिया बन रहा है इस थीम से रिलेटेड जी मुझे इस थीम में दो स्टॉक्स पसंदे एक हैविल्स इंडिया और एक वारून बेवरिज़ तो जहां एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग समर्स की बात हो रही है तो हहां पर डेफिनेटली वारून बेवरिज़ बहुत अच्छे तर फिट बैटता है यह एक लीडर है और नो डाउट इसका मार्केश है काफी स्ट्रॉंग है जिस तरह की इसकी पेनेट्रेशन है तो यह डेफिनेटली एक लंबी रेस का घोड़ा पन सकता है और स्पेशली शॉर्ट टर्म में विट रिकॉर्ड ब्रेकिंग समर्स इसके सेल्स काफी बूस्ट है तो Q1 नमबर इसके काफी स्ट्रॉंग होने जिए दूसरा काउंटर मुझे पैसंद जो है वह है है तो है तो है तरफ स्विचेज और स्विचेज और केबल वायर के जो सेग्मेंट है वो काफी अच्छे कर रहे है और यह आगे जाके जहां गवर्मेंट का काफी फोकस है इंफरास्ट्रॉक्चर पे तो डेफरेंटली सेग्मेंट सेग्मेंट करेंगी दूसरा इसका जो कंस्यूमर डॉलबल वाला सेग्मेंट है वहां पर लॉइड काफी तेजी से मार्केट शेयर गेंड कर रहे है और जिस सरके से न्यू प्रोड़क्स लांच के है तो यह काफी विजबल हो गया है पर अब यह तेजी रफ़तार से कंपनी आगे प्रोग्रेस लेगी तो यह दो काउंटर से मेरा स्ट्रॉंग तो है तो है विल्स लॉइड जैसे स्टॉक पर स्नेहा बुलिश है इस पर आप नजा रखिए राहुजी टाइटन पर सला दीजे कल हमन कुररंटली आप टाइटन का स्ट्रॉक्चर देखेंगे तो तीन बार एक ही हाई लेवल से ताइस 3-8-2-0 के आसपास वहां से रिजेक्शन मिल रहा है तो जब तक यह 3-8-2-0 लेवल क्रॉस नहीं होता है शॉट टम में आपको एक साइडवेस ट्रेंड तो थोड़ा सा ब आप एक बेरिश पोजिशन जरूर बना सकते हैं ऐसा राहूल का मानना है और जो लेवल्स है वो भी आजान में रखें पर इसके अलावा अगर हम देखें तो कुछ और काउंटर्स भी फोकिस में है जहां पर अच्छा अक्शन है और साथी साथ नतीजों के पहले कुछ किये वकल 2% की तेजी थी क्या आपको लगता है कि यहां पर कोई रीबाउंट की उमीद है थोड़ा सा कॉंटरा प्ले है यहां पर बहुत जादा स्ट्रेंथ है नहीं और एक दिन का भी मूफ नेक्स टे को सिस्टेन नहीं हो कर पाता है अभी काफी डिफिकल्ट है कहने के लिए कि अगर बॉटम आउट हो गया है सारे काउंटर्स देफिनिटली थोड़ा साथ तू सून है बट आप परसिस्टेंट की बात करेंगे तो एक बार इंतजार करना बेटर रहेगा अगर 40-50 को क्रॉस कर सकता है 40-50 तो उसके उपर ही परसिस्टेंस को लेकर पर कुछ और काउंटर्स पे भी नजर डालेंगे यहां पर आज एक नौमेरा की रिपोर्ट आई है जहां पर उनकी जो एक रीसंट यूनिट थी बद्दी की उसको यूएस एफडिया से आपतिया जारी की गई थे और नौमेरा का कहना है कि जो फॉर्म 483 में से डीटेल्स निकल कर आई है वो थोड़ी से कंभीर जरूर है इसको लेकर आने वाले समय में कुछ यूस एफडिया एक्शन भी रेती है तो उसकी पॉसिबिलिटी वो हटा नहीं सकते है और कह रहे है कि ये नेगिटिव जरूर हो सकता है राहूल एक बार एक बार एक बार एक बार चेक कीजिए कि आपको लगता है कि यहां से थोड़ी हम अपनी स्क्रीन पर भी दिखा रहे है राहूल अगर आपको रेफरेंस के लिए चाहिए तो Alchem Labs ओके तो Alchem Labs basically short term down move यहां पे arrest होने का chance है क्योंकि 4800 पे एक buy level है 4880 पे stock चल रहा है less than 2% पे एक buy level है और वहां से हमें push upside की तरह देख सकने है weekly का charge structure no doubt weak है जैसे आपने कहा lower highs और lower lows बना रहा है 4800 जिन लोगों के पास short position है 4810 4805 पे book कर देना चाहिए और देखना चाहिए एक reversal आ रहा है कि नहीं 4800 के आसपास अगर एक reversal देखनी को मिलता है और आप एक bullish candle देख रहे हैं इस zone के आसपास तो long जा सकते हैं till then no long position in Alchem ठीक है Alchem को लेकर ये view सोनी आप से जाना चाहेंगे जरा inter globe aviation चेक कीजिए हम देखने की लगातार इसमें अच्छी तीजी बनी हुई है कल भी इसने 52 वीक हाई बनाया है और एक इनको फाइदा ये मिला है कि विस्तारा की जो अड़ाने रद हुई है उसका फाइदा मिला है और दूसरी चीज़ ये है कि गर्मिया शुरू हो गई है तो travel season की एक शुरुवाद भी हो गई है इंटर ग्लोब aviation आप कहां तक के लक्ष इसमें आप देख रही है और क्या fresh खरदारी करनी है इंटर ग्लोब में यहाँ पर देखेंगे कल का जो close है 3633 पे हुआ था 3600 के उपर अभी भी intact है तो एक अच्छा support है वहाँ पर 3600 stop loss trail कर दीजे आज कर जो pre-opening अभी तक दिखा रहा है वो करीबन 3700 के पास नजर आ रहा है अभी तो 3700, 3750 तक के एक बार test कर सकता है आप अगर कहीं भी dip पे buy करते हैं तो थोड़ा सा risk reward ratio बन सकता है 3600 का काफिय चास support है उसके around अगर आपको मिलता है buy करने के लिए तो बैतरीन opportunity है पर अगर नहीं opportunity मिलता है तो आप 3650 के आसपास भी buy कर सकता है 3600 स्टॉप्लिस maintain कीजिए 3750, 3800 का target एक्स्जिंड हो सकता है ठीके 3750, 3800 रुपे तक के target की उमीद आप करके चल सकते हैं पैसा लो digital ये company है इसके बारे में जरा व्यू जाना चाहेंगे 82 रुपे का भाव है और इसको आप राहूल जी चेक कीजिए इसके जो अपडेट्स आए हैं बिजिनस अपडेट्स वो अच्छे आए हैं हाला कि इसका जो 52 विक हाई है वो है 99 रुपे, 100 रुपे के range में लेकिन जो अपडेट्स आए हैं वो बड़ा तगड़ा है क्योंकि हम देखने की उसमें इनका जो AUM है यानि की asset under management है 32% की growth है, disbursement की बात कर लें तो disbursement में 38% के आज पास की growth है और जो customer franchise है उसमें almost 3 times का उच्छाल हम देख रहे हैं यह जड़ा चेक कीजिए, हलांकि आज तो नमस इसके जो आये हैं, इसके दम पर share थोड़ा सा उपर खुले गाई है लेकिन आपको इसका structure कैसे लग रहा है राहुल जी राहुल से संपर तूट गया है स्निहा जी आप व्यू दीजिए, आप इस पर जड़ा एक fundamental व्यू दीजिए कंपनी आपको कैसी लगती है और क्या उमीद करनी चाहिए इससे जी मेरा इस पर कोई fundamental व्यू नहीं है कोई बात नहीं, चले technical व्यू लेंगे संतोज जी से लेंगे, संतोज जी पैसा लोड डिजिटल नंबर्स अच्छे हैं, इनकी बिजनस अपडेट्स के AUM के या फिर डिस्वर्समेंट की शेर का structure आपको कैसा दिख रहा है यस, स्टॉक की बात करें तो हमने एक vertical fall देखा था स्टॉक में 100 रूपीस से एक fall आया तो सीधा 54 रूपीस तक रहा था, फिर हमने एक sharp recovery भी देख रहे है तो हो सकता आज इसमें उसके चलते एक positive opening हो जाए लेकिन मैं यही सला दूँगा कि 90-100 रूपे के बीच मेरे किसके पास है तो एक बाद प्रफिट बूटिंग के मुक्ट होना चाहिए फ्रेश एंट्रे के इस लेवल पर सला नहीं रहेगी ठीक है तो यह है सला पैसा लोग डिजिटल पर प्रियोपन सेशन में अच्छी तीजी दिखा रहा है यह स्टॉक इस बीच हमारे साथ कुछ बोरा पिजू चुके हैं पैनल पर कुछ गुट मॉर्निंग थैंक यू सो मजी टीना वस्वदेश को असमय देने के लिए बाजार पर क्या नजरिया बन रहा है आपका उस पर एक क्विक फ्यू शेर कीजिए इसके साथ अपने अपने स्टॉक आइडियास भी जी फर्स्ट आप वेरी गुट मॉर्निंग पुजा सारे पैनलिस और दर्शिकों को भी है वेरी गुट मॉर्निंग वेल देखे कल का जो व्यू था वही मार्केट में अभी भी तो बाइक करते चले यहां पर आपका रिस्क रिवार्ट रिश्यो जो है यह फेवरेबल रहेगा मोमेंटम को चेज ना करें किसी भी तरका गैप अप मिलता है तो उसे एक जित अपॉर्चुनिटी के दौर पर यूस करें या ट्रिलिंग स्टॉपलस लगा के अपने तो ओवरॉल निफ्टी पर थोड़ा सा कॉशियस व्यू भाय ओन डिप्स दैंक निफ्टी हमें यहां से बुलिश लग रहा है इसी के साथ हमारे जो आधिके दो पिक्स हैं वो है टॉर्ट पावर और तेजस नेटवर्ट दोनों ही स्टॉक में अगर आप देखें तो अच 1640 और 1680 का 1560 इसको अपना स्टॉप लेके चलें और तेजस नेटवर्ट पे 825-850 के निएर टर्म टार्गेट और 780 यह आपका स्टॉप लग रहेगा पावर और तेजस में तेजी करने की सला यहाँ पर कुश की तरफ से लिए नौ बच चुके हैं और अब खबरों की चरते रिपोर्ट की चरते किन स्टॉक्स में ये एक्शेन नजर आ रहा है या आ सकता है ये बताने के लिए आशीशा हमारे जर साथ जूर चुकी हैं और र जेफ्री इसकी बड़ी पॉजिटिव रिपोर्ट आई है याद रखे ग्लोबली मैक्रो डेटा काफी स्ट्रॉंग है चाइना से ही नहीं काफी डेवलाप्ट और इमर्जिंग मार्कित से भी काफी पॉजिटिव डेटा आया जिसके चलते उनका नजर या पॉजिटिव है कोल इंडिया पर उन्होंने खरीदारी की राय बरकरार रखी है और 250 रुपीज प्रती शेर का टागेट दिया है इसके अलावा JSW Steel, Tata Steel और Hindalco पर उन्होंने टागेट प्राइसे बढ़ाए है पॉजिटिव रिपोर्ट जिसके चलते इन सभी मैटिल काउंटर पर अपनी नजर रखे इसके अलावा एक बड़ी पॉजिटिव रिपोर्ट विदानता पर भी आई है CLSA की जहां पर डबल अपग्रेड आया है खरीदारी की राय दी है पहले बिकवाली की राय थी और टागेट प्राइस बढ़ा कर 390 रुपीज प्रती शेर कर दिया है CLSA का मानना है कि ग्रोथ और मार्जन एक्सपैंशन के चलते अर्निंग्स ग्रोथ दिखाई दे सकता है विदानता में तो मेटल काउंटर्स के साथ साथ विदानता पर इन पटिकुलर फोकस रखे इस ब्रोकरिज रिपोर्ट के दम पर पेटी एम पर भी नजर रहेगी बिकवाज पेटी कमिशन की है उर्डिशा में जिसकी कपासिटी 0.3 मिलियन टन्स पर अनम के आसपास की है फाइव स्टार बिजनस की बात करें तो कुछ ऑपरेशनल अपडेट रादर अकल ब्लॉक डील हुई थी जहां पर टीपीजी एशिया ने 56 लाक शेर बेचे जो 1.9 परसेंट की के आसपास है तो बड़ी ब्लॉक डील हुई थी और टीपीजी एशिया ने स्टेक बेचा है जिसके चलते फाइव स्टार बिजनस पर भी अपनी नजर रखे भारती एटेल पर एक बड़ी ब्रोकरेज रिपोर्ट आई है एंटी की जहांनोंने खरीदारी किराई दी है और बड़ी पॉजिटिव रिपोर्ट भारती एटेल पर इसके अलावा आटवे स्टॉक बिग बोल्ड ब्रोकरिज में आज हम कोल्टे पाटिल की बात करेंगे जहां पर मोतिलाल ओस्वाल की रिपोर्ट आई है उन्होंने खरीदारी की राई के साथ इनिशियेट किया है कवर कर सकती है Fy 23 से 26 के पीरियड में तो काफी पॉजिटिव रिपोर्ट है कोल्टे पाटिल पर जहां मोतिलाल ओस्वाल ने इनिशियेट किया है कवरिज इसके अलावा नौवे स्टॉक में HDFC बैंक पर नजर डालेंगे चौथी तिमाही के नतीजे आएंगे लेकिन बरंस्ट ट्रिगर होगा स्टॉक के लिए तो बरंस्टीन के पॉजिए रिपोर्ट आई है HDFC बैंक पर जिसके चलदे HDFC बैंक में भी आज अक्षिन दिखाई देगा बहुत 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 शुक्रिया अशेशा है पूरे लिस्स सामने रखने के लिए तो धेर सारे काउंटर्स है जहां पर रहेगी नजर कुछ काउंटर्स पर हमने चर्चा भी कि हमारे एक्सपर्स के साथ HDFC बैंक पर उनसे नजरिया जरूर लेंगे पर बाजार में इस समय कहां है नए मोके और साथ ही पेटीम के शेर धारकों को क्या कुछ करना चाहिए क्या कुछ रनीती अपनानी चाहिए इस पर आये जानते हैं ETNOW और ETNOW सुदेश के एजर इंचीफ निकुंच ताल्मिया की राये ताब करके श़ोड़ने प्रणी अगर आपने तीन साल यह का मै害 थाएगे तेन साल का महां है और ताब्पर रहे ह। आप ले ना चाहिए तो मुझे लगात के पर खर भुए यह लगत करना चाहिए और मेरा यह भी मानना है elb में contradict करूँगा अपने आपको बोल कर गरावट का बेट करना चाहिए वगर मेरा ये भी मानना है कि बड़ी गरावट नहीं आएगी तो जो छोटी गरावट आती है उस पर आपको लेना चाहिए अगर आप एक market का view बनाना चाहते है तो मेरा view यह है कि market मुझे नहीं लगता है कि election तक market में कोई बड़ी मंदी आईगी तो मुझे लगता है प्रेटीम के अंदर जो typical retail का जो इस समें inflow आया है I think that is because of price not because of news or value दूसरा प्रेटीम के अंदर अब देख रहे हैं कि top level पे churn आ रहा है कुछ दिन पहले हम news room में बात कर रहे थे कि PTM के अंदर काफी बड़ी attrition हो रही है तो यह brand और growth को लेकर के PTM के लिए कुछ कठिन समय आने वाला है और company ने जो भी guidance दी थी FI 25, FI 26 को लेकर के जाहिर सी बात है कि अब वो उसको meet नहीं करेंगे तो मुझे नहीं लगता है कि PTM के अंदर अभी लोगों को invest करना चाहिए क्योंकि इस market के अंदर ideas की कमी नहीं है अगर आपने एक साल पहले या सबावा साल पहले call ली होती जी मैं पेटियम में invest नहीं करूँगा बगर जमाटो में करूँगा मैं पॉलिसी बजार में invest करूँगा बगर नाइका में नहीं करूँगा तो आप देखे कितने कितने differentiating returns आए हैं 2023 के beginning में ये सारे shares एक साथ गिरे थे पेटियम पॉलिसी बजार नाइका जमाटो बगर उसके बाद आप देखिए एक साल का चार्ट कर पेडियूसर साफ फायर करें पेटियम वर्से अमाटो पॉलिसी बजार वर्सें नाइका जिन शेहरों के अंदर आपको clarity नहीं दिखती है तो it is better to wait for the clarity to come हम अगर एक बड़ी बुन्यादी बात करें it is better to play scene rather than playing blind when it comes to a stock like पेटियम मैं दुबारा बोलूँगा, scene का वेट करें, blind ना खेले ठीके, पेटियम को लेकर फिर थोड़ी सतरक रहने की सला है चलिए, बाजार के pre-open की जो level से, वो settle हो गए है और निफ्टी की जो शुरुआत है करीक पर 1780 अंक उपर होने के संकेत मिल रहे हैं 2720 पर settle हुआ है निफ्टी, जैसे के संकेत मिले थे एक जियस निफ्टी से बिलकुल उसी तरह की हमने levels देख रहे हैं निफ्टी में और निफ्टी बेंग की बात करें तो 1500 अंक उपर 48,880 यानि का 4900 के आज पास के levels settle होते हुए दिख रहे हैं कुछ stocks क्योंकि हम देख रहे हैं कि आज भी जो metal stocks हैं हिंडाल को टाटा स्टील जेस डिफ्टील वहाँ पर आपको थोड़ा सी momentum देखने को मिलेगा भारती एरचल पर इंटीक की रिपोर्ट आई थी और टार्गेट ठीक ठाक दिया है 25% ऊपर की टार्गेट दिये हैं इंटीक निभारती एरटेल के लिए ये शेयर भी फोकस मेरेगा देखना होगा लेकिन एक और expert हमारे साथ है जुड़गे है सुमित मुल्चंदानी सुमित जी बहुत शुक्रिया आपका स्वागत है आपके टीनों सोदेश पर शुरुआत आपकी call से कर लेते हैं फटा-फट सर समय थोड़ा से कम है जल्दी में निप्टाइएगा जी बॉड बॉर्निंग टू आज हमारे न्यू येर तो दो calls रहेंगे दोनों buy side की opportunities है देखिए आइसर मोटर काफी एच्छा pullback दिया हुआ है आप दो दिन से देखिए काफी एची पेडी बनी हुई है हमें लगता है कि यह momentum continuation रहेगा यहाँ पे W-shape का एक recovery है market price है 4248 हमें expectation है target 4594 and 4838 के लिए stop loss रहेगा 4010 जो दूसरा stock है वो है MCX देखिए MCX न अपना 100-day moving average का काफी एच्छा support लिया और क्यों यह reversal है वो काफी इची तरह से sustain भी हुआ है आज भी यहाँ पे थोड़ा से gap up है तो आप थोड़ा से wait कीजिए लिटल बिट डाउनसाइड का current market price है 37, 32, 3500 का levels कभी भी आपको मिल रहा है आप वहाँ पे और accumulate कीजिए 3410 का stop loss रहेगा और 45, 55 हमारा target है बिल्कुल तो यह हैं trading ideas और MCX पर आज जरू नजर रखिए हमारे जितने भी technical experts है उन्होंने यहाँ पर तेजी करने की ही सला दी है यह stock आज़ा के ट्रे में जरूर फोकस में रहेगा pre-open में अची शुरूआ भी नजर आ रही है और इस stock पर आज जरू नजर रखिए चलिए बस कुछ ही minute रह गए है market की opening में अच्छी शुरूआत के संकेत मिल रहे हैं 22,700 के उपर के संकेत मिल रहे हैं निफ्टी में उपनिंग के bank निफ्टी में भी करें 100 अंकों की मजबूती सेंसेक्स 270 अंकों पर अगर निफ्टी का कुछ स्टॉक्स की बात करें तो करीब 48 स्टॉक्स ऐसे हैं जो की हरे निशान में खुलने के संकेत यहां पर इस वक्त देखने को मिल रहे हैं दीवीज लैप और पावर ग्रिट हलकी कमजोरी के साथ यहां पर शुरुवात होता हुए दिखाई दे रही है सेक्टर स्पेसिफिक की बात करें तो आज भी फोकस में रह सकता है आई-टी, मेटल स्टॉक्स, रिल एस्टेट स्टॉक्स की कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जहां पर की नज़र अकि अगर बीएसी की बात करें तो लगभण सभी इंडैसिस हर निशान में ही यहां पर कारोबार होता हुआ दिखाई दे रहे हैं और अच्छी शुरुवात यहां पर देखने को मिल रही है हर निशान में बाजार की ओपनी निफ्टी बाईस हजार साथ सो के उपर असी अंकों की मजबूती यहां पर निफ्टी में बैंक, निफ्टी में भी करीब सतर अंकों की मजबूती यहां पर देखने को मिल रही है निफ्टी में अगर बात करेंगे तो अच्छी शुरुवात है और टाटा स्टील है इस वक्त का टॉप गेनर करीब 7% उपर टाटा स्टील खुला है भारते एर्टेल में अच्छी उपनिंग हो रही है हिंडाल को उपर खुला है तो जैसे कि हमने कहा भी था कि आज में अच्छी तेजी है और इस तेजी को लीट कर रहा है करीब करीब एक परसंट उपर रिलाइस है एडवांस जिकलाइन रिशियो एक बार देखिए बहुत ही मजबूत एडवांस जिकलाइन रिशियो नज़र आ रहा है करीब 1300 से जादा स्टॉक्स ऐसे हैं जो की हर निशान में कारुबार कर रहे हैं 300 स्टॉक्स लाल निशान में तो एडवांस डिकलाइन रिशियो बहुत ही पॉजिटिव मिटक्या स्मॉल कैप शेरों में काफी अच्छा मोमिंटम आज के दिन देखने को मिल रहा है काफी बड़ा अक्षिन नहीं है निफ्टी के स्टॉक्स में लेकिन अगर मिटक्या स्मॉल कैप शेरों में देखेंगे तो वहां काफी अच्छा अक्षिन है यहां पर अच्छी शुरुआत देखने को मिल रही है कमजोरी है हलकी फार्मा स्टॉक्स में डीवीज लैप 9% नीचे HDFC बैंक बहुत जादा नहीं बहुत ही मामूली कमजोरी के साथ यहां पर उपनिंग होता हुए दिखाए दे रही है सेक्टर स्पेसिफिक अक्षिन देखेंगे तो आज मेटल है टॉप इसके अलावा कंजूमर डूरिबल FMCG यहां से काफी अच्छी शुरुआत होता हुए नजर आ रही है नीजी बैंकों में हलकी कमजोरी है लेकिन लगभग लगभग सभी सेक्टरिल इंडेक्स हर निशान में कारूबार कर रहे है मिट कैप स्टॉक्स में अगर आक्षिन देखें मिट कैप स्मॉल कैप में तो खबरों के चलते काफी ज़ादा यहां पर आक्षिन दिखाई दे रहा है वेदानता उपर है इंटर्गलोब एविएशन करीब 2% उपर है ल्यूपिन देखें पॉजिटिव खबर आये थी कमपनी के ड्रग को मंजोरी मिल चुके 2% की मजबूती यहां पर भी देखने को मिल रही है के अलावा वेस्पें इंडिया अच्छी ओपनी मजबूती दिखा रहे है तो अच्छी ओपनी माज़ाद इस पर स्टेबल है 22,700 के उपर देखे रहने की कोशिश कर रहा है चलिए अब शृष्टी से समझ लेता है कि मिड कैप और स्मॉल कैप शेरों में आक्शन कैसा है शृष्टी ओपनी मिड और स्मॉल कैप इंडिक्स और कई सारे स्टॉक्स जहां पर आपने जिकर जरूर किया कुछ शुगर काउंटर्स में अच्छा आक्शन जरूर है कल बजार बंद होते होते एक खबर आई थी कि जहां पर जो एट्सनॉल में शुगर का जो यूज है वो बढ़ सकता है साथ ही साथ एक्सपोर्स में जो उनकी उमीरे थी वो थोड़ी सी कम जरूर हो गई है इसको लेकर E.I.D. पैरी लगबख यहां पर 1.5% की मजबूती है इसके अलावा कुछ पेपर काउंटर्स भी जोश में हैं जहां पर जेके पेपर में लगबख 2% का उचाल है JSW Energy आज करीब 1.5% उपर है और Lementary Hotels खबर के दम पे क्योंकि काटमानू में नया इन्होंने होटेल ओपन किया है यहां पे भी लगबख 1.5% की तेजी है और इसके अलावा कुछ जितने वाइट गुड काउंटर्स हैं जैसे के Blue Star Symphony यहां पे हम लगातार आक्शन देख रहे हैं Symphony में भी आज लगबख 2% की तेजी है कुछ गिरने वाले शेयस की बात करें तो Spark आज 5% के Lower Circuit पे है कुछ दिनों पहले हमने देखा था कि 5% का Upper Circuit लगा था तो Circuit तो Circuit यह Counter खेल रहा है IRB Infra लगबख 3% की गिरावट का शिकार है IFL Finance यहां पे 2% की कमजोरी है साथी Century Textiles यहां पे भी लगबख 2% की गिरावट है और Natco Farma में भी करीब 0.5% की हम गिरावट देख रहे हैं फिलहाल बहुत जादा गिरावट तो नहीं देख रहे हैं हम दोनों ही इंडेक्स में पर Stock Specific Action भरपूर है पिशिक बिल्कुल Nifty Bank हम देखने की सपार्ट कारबार कर रहा है 49,739 के पास है उसके पीछी की वज़ए यह है कि SDFC Bank से आज सपोर्ट नहीं है आज भी आधे परसंट से ज़्यादा कमजोरी हम Nifty Bank में देख रहे हैं लेकिन Nifty की बात करें तो 55 अंकों की आज पास के ठिक ठाक तेजी है इसे ने इस पर अपना टार्गेट बढ़ाया है और इसके चलते हैं वेदानता में करिब 3% के आज पास की तेजी देखने को मिल रही है इंटर ग्लोब एविएशन इसके बारे में भी हमने एक्सपर्ट से व्यू लिया था और एक्सपर्ट का यही करना था कि तेजी आप कर सकते हैं इंडिगो में करिब करिब पौने 3% के आज पास की बढ़िया वाली तेजी हो रही है तो बाजार का शुरुआती जो महौल है उसमें अलग अलग चाल है निफ्टी में तेजी है निफ्टी बैंक में थोड़ी सी कमजोरी है हाला कि अगर आप ब्रॉडर मार्केटिक देखेंगे तो वहां से संकेट ठीकी है क्योंकि अभी भी जो अडवांस डेकलान का रिश्यो है वो है 2-1 का यानि कि हर एक गरने वाले शियर के मुकाबले दो बढ़ने वाले शियर बाजार में इस वक्त है 641 शियर है लाल निशान में और उसके मुकाबले है 129 शियर हरे निशान में कुछ शुरुआत आपसे करना चाहेंगे, बताइए आपके शेयर कौन से हैं, कहां पर आपका कन्विक्शन है, क्या स्पॉट किया आपने? GMDC, अभिशेक देखते ही देखते ही, ये स्टॉक मार्केट फुलने के बाद भी तीन से चार रुपए और उपर आ गया है, हमें लग रहा है, यहां पर यहां पर यह तेजी बढ़ सकती है, नियर टर्म में 418 और 425 के टारगेट के लिए GMDC को अपने रेडार पे रखे हैं, य ठीक है, GMDC में खरदारी करने के सलाह है, 409 रुपए का भाव है, पोने 4% उपर यह शेयर है, लेकिन आपको और उपर के इस तरह आपको इस देखने को मिलेंगे GMDC में, संतुष जी आपका शेयर कौन सा है सेर, आपने क्या चुना है अभी ओपनिंग ट्रेड के लिए, यह मैं ओपनिंग ट्रेड के लिए टाटा पार को चुना चाहूँगा, कल भी इसमें कच्छा मोमेंटम देखने को मिलाता है, आज मुझे लग रहा है कि मोमेंटम जारी रहेगा, इसका जो प्रिवियस हाई था, उसके ओपर ट्रेड कर रहा है, लग रहा है कि शायर जाद आप 450 तक के लेवल दिखा सकता है, आप खड़िदारी कीजिए, आज की लोग का स्टॉपलोस अखे, करीबन 430 के असपर स्टॉपलोस रहेगा, और 450 का टार्गेट रहेगा, ठीक है, 430 रुपे का स्टॉपलोस, बहुत ही नजदीक का, 450 रुपे का टार्गेट, ये कन्विक्श कहां पर है, क्या दिखा है बाजार में आपको? जी बिलकुल, मैं भी कुछ जी के साथ भी जाना चाहूंगा, सेंग स्टॉप ऑन माई रेडार जीम डीसी, लेकिन जो नजदरिया रहेगा, वो इंटर डे प्लस दो तिन दिन का रहेगा, स्टॉपलोस वेंटेंटेंटेंट टारगेट 434 का जीम डीसी खोलेकर, तो एक शेयर पर हमारे दो एक्सपर्ट बुलिश हो गये हैं, कुछ अगर आपको बाजार में कुछ और दिखा हैं, एक और स्टॉक अगर दिखा हैं तो आप बता सकते हैं अगर वो कहीं पर ब्रेक कर रहेगा, तो मैं एक शॉट यहां पर पोजीशन अपनी बनाना चाहूंगा, मेरा स्टॉपलोस रहेगा 2600 का, और टारगेट रहेगा 2500 टारगेट 2500 एसारेफ पर वैसे ही यह सवाल कुछ के लिए था लेकिन कोई बात नहीं, सुमिज जी नहीं इस पर आप अपना व्यू दे दिया है, एसारेफ में शॉट करने की सलाह है, कुछ आपकी तरह पताईए कोई और शेयर, दूसरा शेयर अगर आपके रडायर पर आय हैं, तो एक स्टॉक और दे दूँ आपके, जी पी आई एल, गुदावरी पावर, ये स्टॉक अगर आप देखें, तो एक अच्छे से पॉसिटिफ कंसॉलिडेशन के बाद आज ब्रेक आउट दे रहा है, हाला कि बहुत शार्प ओपनिंग हुई थी, गैप अप 813 का से थोड़ असा प्रॉफिट बॉकिंग हमने देखने मिला है, बट मुझे लग रहा है, यहाँ पर एक अच्छे खासे अपसाइट की तयारी हो रही है, यहाँ पर, मुझे लग रहा है यह यह स्टॉक जो है 845 तक के जोन दिखा सकता है, आने वाले कुछ दिनों में, आज ह आज के लिए चाहें, तो यह 813 का जो आज का हाई बना है, यह फिर से आपके लिए आज है टार्गेट आक्स करेगा, एक अच्छा बेस है, 770 का जो जोन है इसके आसपा, 770 का आप स्टॉप लोस लगाएं, और 845 तक के टार्गेट के लिए इसके आप बेट कर सकते हैं, इ उपर करीपरेब 4% की तीजी दिखा रहा है, लेकिन इसमें आपके लिए मौके बनेंगे, 813, उसके बाद फिर 845, यह दो टार्गेट, 770 रुपे का आपको स्टॉप लोस लगाके चलना है, यानि की 20 रुपे नीचे का, एक काम करते हैं अब कुश के भी 2 शेयर होगे, सु स्टॉप लोस लगाएंगे, तो यहां पर खरिदारी कीजिए, स्टॉप लोस रहेगा, आपका 260 रुपीस का, संतुझ जी आपको रोकना चाहेंगे सर, संतुझ जी कौन स्टॉप लोस आपने बोला, आवाज आपकी सही से आनी पाई, सॉरी, भी एचियल है, भी एचियल मे नीचे का लगा सकते हैं बीएचियल के शेयर में, 263 रुपे के आसपास का भाव है, आज भी हम तेजी देखने हैं 3% की, लेकिन यह तेजी अभी और बढ़ेगी, 275 रुपे के टार्गेट के लिए आपको इसे होल्ड करने की सिला है, बाजार में तेजी थोड़ी से और बढ़ गई है, और एक और अच्छी चीज हुई है, पिछले कुछ मिंटों में, कि निफ्टी बैंक भी हरे निशान में आकर अब 30-40 अंकों की हल्की सी तेजी दिखा रहा है, लेकिन एडवांस डिकलान रेशियो थोड़ा सा टिल्ट हुआ है, मंदी वाले खिलालियों के पक्षिमानी की ब्रॉडर म मूव से, NMDC में भी तेजी हो रही है, 2% के आस पास की, GMDC तो हमारे दो एक्सपर्ट ने आपको सुझाई दिया है, तो बाजार में ठीक ठाक यहां पर मूव दिख रहे हैं, कुछ आपसे ज़रा बायो कॉन पर व्यू जाना चाहेंगी, बायो कॉन इस वक्त आपको कैसा ल परोसा करें, और उपर जाएगा ये? आपर बिल्कुल ट्रेंड के लिए प्ले करूंगा, अब करंट ट्रेंड जो है, ये बिल्कुल ट्रॉक के फेवर में है, एक अच्छे शार प्रणब के बाद स्टॉक पॉसिटिफ बाइस के साथ कंसॉलिडेट हो रहा है, तो हमें लग रहा है, यहां पर फ्रेश बाइंड इनिशियेट की जा सकती है, मेरे लिए इमेजियेटल यहां पे 285 का जो पहला लेवल है, ये ऐसे टारगेट निकल के आ रहा है, और जो मेरा स्टॉप लॉस होगा, वो यहां पे होगा 268 का, तो यही एक व्यू रहेगा कि यहां पे जैसे आपको मुनाफ़ा मिलें, बसूल करते चलें, लंबी हवदी के लिए इसमें वेटना करें, तो यह है सलाब बायो कॉन पर इस बीच आपके स्क्रीम पर एक खबर चल रही होगी, एजेंसी के हवाले से खबर आ रही है, फिच चीन का जो आउट्लुक है वो स्टेबल से नेगेटिव कर दिया है, डाउंग्रे और आगे जो खबर आ रही है, रेटिंग क्या निकल कर आई है, इस पर हमाई नज़र रही है, लेकिन फिलाल ये एक न्यूज आ रही है, इमर्जिंग मार्केट से जुरी, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी स्टॉक्स पर नज़र डालेते हैं, इस पीच अच्छी मजबूती के साथ कारुबार कर रहा है, संतोज जी क्या सला होगी आपकी BEL में, काफी अच्छी बाइंग या नज़र आ रही है, अभी मौझूदा स्थर पर कोई ट्रेड कर लेना चाहिए, BEL में, इस BEL में काफी स्टॉंग मौमेंटम बनावा है, मुझे लागता है, मौमेंटम और एक्स्टेंड होगा, 230 के लिए बलके उपर टिक्ता है, तो जो नेक्स तागेट आ रहा है, 236 से 240 पर का आ रहा है, इस आप से खरीदारी करना चाहिए, 226 रुपर का स्टॉप लोस सके, और ये स्टॉक पॉर्टफोलियो स्टॉक है, तो पॉर्टफोलियो में आप किसी के पास है, तो बने रही है, इसमें और अच्छी अपसाइट देखने को मिल सकते हैं, इस पर हमने चर्चा भी की थी, मार्केट ओपन होने से पहले, और लगातार हाइज यहां पर देखने को मिल रहे हैं, आज भी करीद 3% उपर ये स्टॉक कारूबार कर रहा है, एयर फेर भी रिवाइज हुए हैं, और हालफलार में काफी कुछ डिवलप्मेंट भी हुए हैं, ऐसे में इंटर ग्लोब एव पर काफी जादा चल चुका है, थोड़ा प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, मौजूदा स्टर पर क्या एंट्री इननी की सला देंगया? कुछा मौजूदा स्टर पर तो नहीं, क्योंकि एक अच्छा खासा रन अप है, वैसे मैं जानता हूँ, ये स्टॉक बहुत से एक्सपर्ट्स ने आप ही के चैनल पर रेकमेंड किया है, फंडमेंटली हो या टेक्निकली हो, तो उसका असर भी हमें देखने मिला है, स्टॉ भी जो आए थे, वो बहुत शैलो थे और तुरंट स्टॉक ने रिवाइब किया है, तो ओवरॉल स्टॉक्चर तो देखे हमें यहाँ पर लग रहा है, बहुत पॉसितिव है, लेकिन अब ये ओवरीटिंग टरिट्रीट्रीज को अप्रोच कर रहा है, तो यह होगा कि रिस पॉसिशन हो तो ट्रेलिंग सपरोज के साथ राइड करें, नहीं पॉसिशन के लिए वेट करें, कोई भी डिप अगर आपको मिले 36-80 के करीब के आसपास, तब प्रेश एंट्री लें, रिस्क रिवार्ड रिशियों वहां से बहतर रहेगा, इस मोमेंटम को चेज ना करें कुछ की तरफ से, क्योंकि अल्री यहां पर एक अच्छा रानाप हमने देख लिया है, कुछ और काउंटर की चर्चा करते हैं, NMDCA के काउंटर है, जो की मेरिल की पूछाल में, आज हम तेजी देख रहे हैं, NMDC निशले ओपनिंग के बाद ही, यहां पर हम देख रहे हैं अब 0.5% की तेजी हो गई है, एक बार सुमित इसका आप चार्च शेक दीजे के कौन से लेवल्स आप सामने निकल कर आ रहे हैं, NMDC के लिए, यहां पर अगर किसी के पास पोजिशनल है, तो बिलकुल स्टॉप में बने रही है, काफी अच्छा एक अपना बेस पोजिशनल है, उनके लिए भी बिलकुल यही सेम सला रहेगी, अगर टारगेट लेवल्स की बात करें, तो पेला टारगेट रहेगा पिसला हिसका हाई है 252 और नेक्स लेवल विल बी 270. ठीक है, 252 और साथ ही 270, यह दो टागेट लेवल्स के लिए निकल कर आ रहे हैं, अच्छे लेवल्स पर हम यह काउंटर आज देख रहे हैं, एक अच्छी तेजी, लगबग 3% की तेजी अब दिखाने की तारी कर रहा है, एक अच्छी तेजी, लगबग 3% की तेजी अब द आसंतोष, एक बार HPCL और BPCL यह दोनों पर ही चार्ट चेक दीजे, कि इन दोनों में से कोई ट्रेट सामने निकल कर आ रहा है, अच्छी तो एक हमको एक रिवांट निर को मिल रहा है करेक्शन की, मुझे 3CL बेटर लगता है, पर मैं वाच करूँगा 472 के लेवल को, 472 प ठीक है, HPCL को लेकर यह व्यू, सुमी जी, जोमेटो जर आप चेक कीजी, क्योंकि जोमेटो तमाम ब्रोकरेज हाउसे के रडार पर यह शेर थे, लगातार चला भी है, बढ़िया रिटन्स दिये हैं, अब 200 रुपे के आसपास जाकर यह ट्रेट कर रहा है, 199 रुपे 455 पैस की चाल देख रहे हैं, चार्ट संकेत क्या दे रहे हैं? 215 रुपे के टार्गेट जोमेटो के लिए, अच्छा जोमेटो के साथ साथ न, ठीक है, 250 रुपे का टार्गेट होगा और अस टॉपलस होगा, 199 रुपे का हमारे प्रोडूसर साथ, फटा फट आपके लिए लेवल्स भी लिखते जा रहे हैं साथ साथ, ताकि आप इसको नोट कर सकें, अगर आपको फोटो खीचना अच्छा भी आप रख लीजए, ये लिवल्स आप लिए जोमेटो के शेर पर, जोमेटो के साथ पौलसी बाजार भी चेक कर लेते हैं, पौलसी बाजार यानि की पीवी फिंटेक, पीवी फिंटेक में भी आज तेजी हम देख हैं और ये शेयर महीने भर की अगर बात करें तो 20-25 परसंट की एक तरफा मूव इसने दी है 1100 रुपे के भाव से लगातार ये चला है अब 3500 रुपे के आसपास के प्राइसिस इसमें हैं पीबी फिंटेक ये जरा आप चेक कीजे कुश ये आपको कहां तक जाता हुआ दिख रहा है कितना कर्विक्शन है आपका शेयर को लेकर अब शेयर बहुत ही शांदार मूव है बहुत ही स्टॉक जो है सही चुना है आपने यहां पर मुझे लग रहा है कि जो मोमेंटम है जो तेजी है वो नियर टर्म में यहां पर हमें लग रहा है कि 1450 का एक लेवल है यहां तक यहां तक स्टॉक को स्ट्रेच कर सकता है अगर आप देखें तो weekly time frame में overheating पे है तो अगर buy करना चाहें तो थोड़ी से dip पे buy करें 1330 का एक level है बहुत जादा बड़ा dip को हम expect नहीं कर रहें अगर आपको यह मिले सब buy करें तो भैतर रहेगा हो सकते हैं थोड़ी सी profit booking इतने अच्छे रणब के बाद भी stock में आए आपको आतीवी नजर आए तो 1320, 1320 is a good zone to enter into and then hold on for positional target of 14, 15, 1600 और अगर support zone की बात करें तो 1200 की करीब अच्छा सा support zone है यहाँ पे ठीक है पीवी फिंटिक को लेकर यह व्यू बारहसु रुपे पर support है पीवी फिंटिक को लेकर पीवी फिंटिक जैसी ही चाल हमने देखी है डीमार्ट के share में भी और डीमार्ट इस वक्त ट्रेट कर रहा है 4800 रुपे के ऊपर आज भी इसमें तीजी है और stores की जो संख्या है इनके करिब-करिब 3500 से जादा डीमार्ट के store हो गए हैं लेकिन इसको लेकर जरा आप बताएए संतोज जी डीमार्ट आपको कैसा दिख रहा है शियर यह और इसमें क्या करना चाहिए 4800 रुपे का भाव स्क्रीन पर यह जीमार्ट में हमने एक बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिल रहा है इस तो अपने एक बहुत अच्छा बेज बनाया है फिर एक ब्रिक आउट दिया हालागि एक अच्छा ओल्रेडी मूँ आ चुका है पर इससले प्रबाबिलिटी है कि शायद हमको 5000-5100 तक की अप करने की सलाहे 5150 यानि कि यहां से 3.5 तक की तेजी आप और देख सकते हैं डीमार्ट के शियर में यूएसल जड़ाचे कीजिए कोश आप यूनाइट स्पिरिट्स ठीक ठाक शुरुआत होई है क्या यह शुरुआत टेकेगे और क्या शियर में और तेजी देखेंगे लॉं दिन डाट स्टॉक मुझे लगा रहा अच्छे खासे एक यूनाइट स्पिरिट्स को लॉंग कर सकते हैं बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन है यहां पर 1125 के आसपस जहां पर इसके नियर तर्म आवरिज इस कंवर्ज हो रहे हैं तो एक अच्छी खासी फुटिंग पे है त तो 1250-1275 तक के टारगेट के लिए इसे लॉंग कर सकते हैं और 1125 के आसपस टॉप लॉस रहेगा और जस्ट अ क्विक अपडेट वाइल वे अरॉन दे सब्जेक्ट जीम डीसी 425 के टारगेट के लिए हमने डिसक्स किया था 423.80 का है है तो आप किसी भी वीवर ने अगर स सुभा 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 सुनके लिया हो तो अभी भी उन्होंने अबर 2.5-3% का मुनाफ़ा बनाया होगा बुक करने की जल्बाजी ना करें यहां पर 418-400 के आसपस टॉप लगा के इस तेजी को राइड करें तो GMDC पर ये एक अपडेट टारगेट के पास ही है लेकिन अभी भी अगर आपने नहीं लिया है तो अगर आपने ले लिया है तो अभी आप खूल कर सकते हैं स्टॉक को और तेजी के लिए GMDC पर तो अपडेट लिया संतोष जी आप से MCX पर अपडेट लेंगे आपने शाए 3800 के टारगेट दिये थे स्टॉक पर वो टारगेट तो शुरुवाती ट्रेड में ही आ गए हैं अभी किसी के टारगेट हिट हो गए हूँ तो क्या और तेजी के लिए बने रहे हैं स्ट तो क्या विए बन रहा है MCX पर अब आपका यस विए अभी स्टिल 3800-850 के बीच में रिजिस्टन्स था वहां से पिछली बार भी यही से करेक्ट हुआ था तो मैं लगता है क्रॉस करेगा और जैसे यह 3850 क्रॉस करेगा इस तो आपको 4000 के उपर के लेवल दिखेंगे तो म इसका फाइदा इस स्टॉक को मिलेगा मुझे लगता है बहुत जल जिसमें चारी के लेवल और 4400 तक की भी अपसाइट दिखने को मिल सकती है तो देखे तेजी बन रही है टेक बाइटे का 3,000 अभी भी आप खोड़कर के चल सकते हैं स्टॉक को सुमी जी टाटा केमिकल्स पर सला दीजे वैसे तो हमने काफी सारे केमिकल्स स्टॉक सर हाइफ लार में चर्चा की लेकिन इस वक्त जो सेटप आ रहा है है टाटा केमिकल्स पर मौईूदा सर पर क्या करें कोई ट्रेड लिना चाहिए क्योंकि 1170 जो है वो एक स्टॉंग रिजिस्टंस की तरह खांग कर रहा है देगे पिछले दो दिनों से आप देखेंगे तो 1160-1165 का जो हाई बना है उसके पाद तोड़ा सा प्रॉफिल्ट बुकिंगा रहा है तो अगर न्यू पोजिशन बना नहीं है 1170 के उपर हम 1230 का और टार्गेट रहेगा 1290 के ठीक है ठीक है यहां पर 1290 तक के टागेट सब ध्यान में रखे एक अच्छा मूव इस काउंटर में देख रहे हैं पर इस पीच एक काउंटर जो की थोड़ा सा कमजोर जरूर हो रहा है संतोश वो है सिपला यहां पर इस निकल का जो लो था वो भी तोड़ा है और कुछ एक फार्मा काउंटर जो है यहां सपोर्ट नहीं कर रहे है क्योंकि स्पार के कैसा काउंटर है जिसको हमने हाइलाइट किया हाला के कैश मार्केट का स्टॉक है पर 5% का यहां पर लोगावा है LKM LAP का भी हमने जिकर किया था संतोश एक प 1520 से 1420 की रेंज है अगर इन केसी 1420 के नीचे स्लिप होटा है तो फिर और विक्मिस बढ़ेगी लेकिन अभी 1442 के आसपर स्टेट कर रहा है तो 20-25 रुपे की डाउन साइड हो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं 20 यहां पर आप ध्यान रखे अगर ये लेवल तोड़ता है तो और खमजोरी एक सिप्ला में गहरा सकती है पर फिलहाल एक रींच में ही ट्रेट कर रहा है इस पीछ वेदानता के स्टॉक पे नज़र आ लिए देखे 3-4 परसंट की तेजी के साथ इसकी शुरवात हुई थी CLA से का एक बड़ा अफग्रेड हम जब निकुंच तार्मियाजी से भी बात कर रहे थे तब उनका भी कहना था के विदानता एक री रेटिंग कैंडिडेट जरूर है क्योंकि जितनी डेट को लेके चिंताएं थी वो सारी अब थोड़ी सी दूर हो रही है साथ ही डॉलर इ विदानता आपको दिखा रहा है 363 के टागेट लेवल्स जो है आप फिलहाल विदानता में देख रहे हैं इसके अलावा NMDC इसका भी जिकर हमने कुछ ही समय पहले किया था हमारे एक्सपर्ट के साथ यहां पर भी अब तीन परसंट से जादा की तेजी है और अपोलो टाय कि जितने भी PSU काउंटर्स हैं थोड़े से रीबाउंट हो रहे हैं पर क्या कोल इंडिया पर आपका भरोसा फिर से वापिस आ रहा है यह कोल इंडिया की बात करें तो इंडिरेक्ट स्पेस का और अभी कंसुड़ेट कर रहा है आराउं क्योंकि एक सप्लाई जोन है इसको फिर 480-500 तक की अपसाइट दिखने को मिल सकती है अभी फिलाल के रिस्क रिवर्ट फेवरेबल नजर आ रहा है तो आप 435 के स्टॉपलों से खरीदारी कर सकते हैं टागेट रहेंगे उपर में 480 तक की ठीक है यहां पर आप खरीदारी जरूर कर सकते हैं आप कोल इंडिया पे भी नजर बनाई रखें मेचल काउंटर्स ही आज पूरा अक्शन ने जा रहे लेखें जीमडी सी हमारे एक्सपर्ट कि यहां पे राई ती कुछ के रिडार पे भी एकाउंटर था यहां पे पांच-पांच परसेंट के यहां पे सर्किट लगे वे हैं कुछ और काउंटर्स देखते हैं जहां पर एक अच्छा आप्शन है और कम इंडिया भी डेडार पे आ रहा है क्योंकि वॉल्यम्स भी अच्छे हैं और साथ ही साथ यहां पे दो परसेंट की तेजी भी है एक ब वहां से चुटी सी प्रॉफिट बॉकिंग देखने मिली है I think this dip also is a buying opportunity यह ऐसा stock है जो बहुत आदा बड़े dips देता हूँ आपको तो यह जो dip मिला है इसको buying opportunity के तौर पे यूज करें यहां पे आपके लिए 2940 का stop loss रहेगा और जो पहला target है यह 3060 का है once that is taken out I think 3120 यह stock you know ready ह है यहां से up move करने के लिए तो overall जो sector है उसका tailwind तो है ही plus stock में भी अच्छी खासी हम you know buying interest देख रहे है तो overall हमें दगर है comments में यहां पे एक long position create कर सकते हैं 3120 का आपका second target रहेगा from a positional standpoint Cummings के लिए target 3120, 3060 रुपे पहला target 3120 रुपे दूसरा target stop loss 3940 रुपे का आपके लिए Cummings को लेकर एक शहर सोना BLW सुमी जी जरा चेकीज़े सोना BLW यह आपको कैसा लग रहा अभी और क्या इसमें तेजी और बढ़ेगी यहाँ पर देखिए एक multiple top बना के stock ने लिवसल ठोड़ा दिखाया था तो new positions के लिए तो मैं फिलाल avoid करूंगा लेकिन जिनके पास holding है मैं यहाँ पर बोलूँगा एक stop loss maintain के देखिए दो sessions पहले अपना 50 day moving average के नीचे closing गिया था अब अगर यही levels break हो रही है that means 643 तो मुझे लग रहा कि यहाँ पर profit booking और भी बन सकती है तो वहाँ पर exit का मेरा सला रहेगा लेकिन new position मैं फिलाल avoid ठीक है नई position avoid करनी है सुना comstar में खुश आप जड़ा oil marketing company चेक कीजिए थोड़ी थोड़ी reversal के संकेत आ रहे हैं क्योंकि crude में हलकी से हमने नर्वी देखिए 89 डॉलर के आजपास की भाव है HPCL और BPCL आज हम 2% से ज़्यादा की तीजी देख रहे हैं IOC की बात करें तो तीजी वहाँ भी है लेकिन 2% से थोड़ी सी कम है इन तीनों में से आपको चार्ट किसका बेहतर लग रहा है और क्या कोई trade बनता हुआ दिख रहा है आपको तो अभिशेक मैं आपका पहला question है उसका पहला answer देता हूँ यहाँ पर कहाँ पर setup हमें अच्छा लग रहा है हमें लग रहा है यहाँ पर IOC का setup जो है यह काफी encouraging है इसको अपने radar पर रख सकते हैं लेकिन अब अगर मैं second question का answer दूँ मुझे कोई यहाँ पर trade setup नजर आ रहा है तो देखे थोड़ा सा sluggish है यह भी ऐसे counter हैं जो trend के साथ चलते हैं बट फिलहाल अगर मैं देखो तो इनका trend consolidation का है पायस आज हमें positive होती नजर आई है बट overall कोई बहुत बड़ी momentum फिलाल हमें इसमें नजर नहीं आ रही है तो हो सकता है कि अगर कोई इसमें position लेना चाह 9 तक के जो levels हैं यह आते हुए नजर आ सकते हैं support zone है 167 के आसपा तो यह आपका stop loss रहेगा बट जैसा मैंने बताया this is not a typical momentum play तो हो सकता है लेने के बाद आपको थोड़ असा you know patient encounters में दिखाना पड़े ठीक है 166 का support है IOC के लिए chemical stocks हम देखने की तीजी है अलाकि तीजी बहुत जादा नहीं है लेकिन देखने की मजबूती बन रही है R3 industry is 1% उपर है बासफ के share में करीब 3% के आसपास की तीजी है टाटा केमिकल्स में भी कल का जो move है आज वो extend हो रहा है 10% की तीजी टाटा केमिकल्स में भी है सुमी जी chemical space में आपका पसंदीदा share कौन सा है कहीं आपको मौके दिख रहे हैं क्या जी बिल्कुल अभी थोड़े पहले ही हमारे डिसकर्श हुआ था टाटा केमिकल्स के लिए तो टाटा केमिकल्स मेरे रेडार पे है लेकिन मैं यहाँ पे सिर्वेट करूंगा क्योंकि दो बास टॉक ने 1165 का जो लेवल है वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग दिखाई थी तो यहाँ पे 1170 पे मेरी नजर रहे गिया अगर 1170 क्रॉस हो रहा है बिल्कुल आप फ्रेश बाइंग ऑपर्चुनिटी यहाँ पे देखिए विद इस टॉप लॉस आप 1130 एंड टारगेट विल बी 1290 12% की तेजी आज भी हम देख रहे हैं MK Global के शेयर के कल बढ़िया मूव था हालांकि छोटे साइस की कंपनी है मार्केट केप की बात करें तो 500 क्रॉन रुपे से कम का मार्केट केप है लेकिन कुश आप इसका ज़रा चार्ट चेक कीजिए MK Global का और बताइए क्या करना चाहिए अब प्राफिट टेकिंग करें जिनके थोड़े लोवर लेवल्स पर हैं क्योंकि पिछले दो हफते में अगर हम शेयर की बात करें तो 100 रुपे से लेकर 170 रुपे के जरनी इसने तेह की है बिल्कुल लशेक, वर्टिकल राइज है, अपसलिटल वर्टिकल राइज है अगर हम देखें आपने सही बताया अगर पिछले कुछ हफतों की बात करें तब यहां पर बहुत ही शांदार जंप देखने मिला है अब देखें अगर हम लेवल्स की बात करें, तो लास्ट ताइं अगर पर यहां पर जो मोमेंटम है यह और बढ़ सकता है इतना फास्ट राइस हुआ है, न्यू बाइन के लिए जो रिस्क रिवाट रिश्यो होगा यह फेवरेबल नहीं होगा तो एक्जिस्टिंग ट्रेडर्स जो हैं बिल्कुल होल्ड करें चलें, मोमेंटम और यहां पर स्पाइक हो सकता है आपको 160 से 155 के जोन में अगर यह सब वापस मिले तब फ्रेश एंट्री करें बाट एक्जिस्टिंग इन्वेस्टर्स जो हैं बिल्कुल होल्ड करके चलें तो यह है सला आमके ग्लूबल परीबर बैंक निफ्टी आपको दिखा देते हैं और काफी अच्छी तेजी यहां पर देखने को मिल रही है बैंक निफ्टी में देंकी उपी स्थर पर आ चुका है और लबभग लबभग अब एक सो तीस एक सो डेर सो अंकों से जादा की तेजी बैंक निफ्टी में देखने को मिल रही है और यहाँ पर सपोर्ट आ रहा है कोटक महिंद्रा बैंक से यह कुछ हैवी वेड काउंटर्स हैं जो की चलना शुरू हो गया है एक्सिस बैंक यहाँ पर भी अच्छा वॉल्यूम इस वक्त देखने को मिल रहा है तो बैंक निफ्टी में काफी अच्छी तेजी आई और इसके चलते हम देख रहे हैं अब करीब 200 अंग की तेजी बैंक निफ्टी में हैं और इसे निफ्टी को भी सहारा में रहा है करीब 70 अंगों की मजबूती के साथ निफ्टी भी कारोबार कर रहा है Advanced Decline Ratio वापस से सुधरत हुए नजर आ रहे हैं तो यह है इस वक्त का अपडेट आपके लिए बंधन बैंक पे लेकिन एक बार राय ले लेते हैं सुमिच जी क्या सरला होगी आपकी आज के दिन भी हम देखना है बंधन बैंक में हलकी वीकनेस है यहाँ पर हाल फिलाल में जो मैनेजमेंट रीजी की खबर आय थी उससे थोड़ा दबावाय था और आज भी स्टॉक में हल सपोर्ड बनाया था जो लेवल सभी आपने डिसकस किया 175 से 180 और यही लेवल पितले दो साल का एक स्टॉंग सपोर्ड है तो जिनके पास होल्डिंग है यहाँ पे एक स्टॉप लॉस 174 का आप मैंटेन कीजिए अगर यह लेवल प्रेक हो रही है on the daily basis तो फिर यहाँ पे औ और डाउंसाइड पॉसीबल है तिल दे टाइम यू के लोड लेकिन फ्रेश अपसाइड जो मुझे फ्रेश बाइंग अपर नहीं लग रही है तो नियू एंट्री को फिला लाप एवाइट तो फिला नहीं है तो थोड़ा यहां पर उतार चड़ावा बना रह सकता है 10% उपर है यह स्टॉक 824 के असपास कारूबार कर रहा है दिन के उपरी स्थर पर कुछ जी क्या सला हो गया आपकी कैंफें होमस में कोई ट्रेड लेना चाहिए वैल यहां पर करकावरी है अंडरवे बट यहांपर 285 का पहला है और 240 से लेके 245 का जो जोन है यहांपर भी एक सप्लाइ जोन है अगर आप देखें तो स्टॉक में पॉजिटिव ऐस तो था लेकिन ओफ हाइस क्लोस हुआ था तो हमें लग रहा है कि यहां पर थोड़ा व तब आप यहां पर 8.45 तक के टार्गेट के लिए नियर टर्म में ट्रेड ले सकते हैं, बट अधरवाइस हो सकता है कि यह एक समय के लिए चालू रहे, तो थोड़ सा वेट करें, 8.25 के लेवल के लिए उपर के लिए क्लोजिंग आने दें, then for a level of 8.45, you know, there can be a long position considered, but up until then, इस को आप बेटन मोच लिए तो यह है, तो यह है सला, कैंट फिन होंस पर इस बीच, सरकारी कंप्टियों में अच्छी तेजी बन रही है, कोल इंडिया उपर है, बीपी सीर हमने थोड़े पैड़े डिसकर्स भी किया था, और मांकेटिंग कंप्टियों में अच्छी तेजी की नज़र आ रही है, ओए जी सीरे से स्टॉक्स तो पी एस यू स्पेस काफी अच्छा चल रहा है, डीवी लेकि फार्मा स्टॉक्स आज नहीं चल पा रहे है, चुनिंदा स्टॉक्स पर हमने सला भी दी है, सुमिच जी कहीं और शॉट के मौके दिखाई दे रहे हैं, अब बन रहा है, तो अगर किसी को शॉर्ट ऑपर्ट्यूनिटी यहां पे बनानी है, तो करन मार्केट प्राइस ते भी आप बना सकते हैं, आज के ही दे हाई का आप एक स्टॉप लोग मिंटेन कीजिए, अमें लगता है कि डाउन साइड में अपना जो प्रीएस स्विंग हाई था, वही अब इसका एक सपोर्ट का काम करेगा, तो फर्स टार्गेट विल भी 3-6-4-0 स्टॉप सुमेट से फिर से रिपीट करेंगे, कौन से स्टॉप बताए अपने, डिवीज लैब, लेवल करन्ट मर्केट प्राइस है 3-7-2-0, स्टॉप लॉस रहेगा यहाँ पे 3-7-7-0 का, और टार्गेट यहाँ पे रहेगा 3-6-3-0 का ठीक है, 3-6-3-0, यानि कि यहाँ से 90 रुपे नीचे के टार्गेट से डिवीज लैब के लिए, बाजार के लेवल में कोई बहुत परिवर्तन नहीं है, 60 अंखी उपर है, निफ्टी बाईजार 700 के आसपास के स्तर हैं, निफ्टी बैंक की बात करें तो 700 अंखों के आसपा स्टील, यह तमाम शेयर आज निफ्टी के टॉप गिनर्स में शामिल हैं, और रिलाइंस से भी अच्छा सपोर्ट है, 70% के आसपास की तीजी, फार्मा स्टॉक्स का और कंजम्शन का, मूर थोड़ा सा खराब है, SDFC बैंक में भी रिकवरी आनी रही है, इसके चलते हैं हम बाजार में जो एक जो रिंज है वो बनी है, रिलाइंस उपर ले जा रहा है, SDFC बैंक थोड़ा सा नीचे लेके जा रहा है, ऐसे में क्या आप्शन से जरी कुछ मोक्य आपके लिए बनेंगे, कमाई कहा हो सकती है, यह जानेगा और लेकर आएंगे आप्शन के चैंपियन क सिंटर्म ब्रोकिंग के निलेश जैन हमारे साथ जुड़ गए है, निलेश जी बहुत शुक्रिया आपका समय दिन इकली, स्वागत है 1900 देशवर, बताइए ऑप्शन में क्या ट्रेट करना है, कैसे मौके बन रहे हैं, पैसे कहां पर बनेंगे? बिल्कुल देखे एक खरिदारी परी फोकस है, और स्टॉक जिसमें मुमेंटम देखने को मल रहा है, वो है HAL, हिंदुस्तान एरन ओर लिमिटे, इस पर्टिकलर काउंटर में एक फ्लेग अन पोल सौर्ड अफ पैटरन का ब्रेक आउट आता हुआ नजर आ रहा है, पिछल कि 100 रुपीज के आसपा स्टेड हो रहा है, 81 रुपीज के आपर इस्टॉक रहा सकना होगा, 130 और 150 ये दो टागेट होंगे, अगर इसके लॉट साइज की बात करें, 300 का लॉट साइज है, इन टम अफ रुपीज, अगर हम देखे तो लगब 4,500 का रिस्क है, और 12 तु 13,000 तक के रिवार्ड यहां पर बनते हों नज़रा सकते हैं, HL के अंडर लाइन में हमें यहां से 3700 से 3750 तब का एक मुमेंटम हम एक्सपर करके चल रहा है, इसलिए कॉल अप्शन के ज़रे ठिज़ारी करके चल सकते हैं ठीक है, बढ़िया है, HL 3620 वाली कॉल आपको खरीदनी है, 100 से 105 रुपे के बीच आपको यह मिल जाएगी, लक्ष 13650 रुपे का, स्टॉप प्लस लगाना है 85 रुपीज का, और अधिक्तम जो नुकसान है, वो है 4,500, अधिक्तम मुनाफ़ा जो है, 13,500 यानि की करीब तीन गुना, तो रिस्क रिवार्ड भी ठीक है, और 0.5% उपर फिलाल ये शेर कारुबार भी कर रहा है, 3590 रुपे के आसपास, लेकिन ये आपको मिलेगा तब, जब आप वित्ती अनिशासन रखेंगे अपने ट्रीड में, बिल्कुर मत भूरी, कि स्टॉप लोसिस को खास दो से एफनो के ट्रेड करते हैं वक्त, आपको बहुती कडाई से पालन करना होता हूँ, उसकी वज़े ये होती है कि, दस में से नौ लों को नुक्सान होता है, ये रिस्क डिस्कॉजर आपके लिए खास दोर पर, और जो औसक नुक्सान होता है, वो हता है, पचास हजार रु रिपोर्ट के बाद, कोल्टे पार्टिल में करीब करेब 9% के आसपास की तीजी है, एक बार स्टॉक को फिर से लेके आईए सामनी, 9% पर है कोल्टे पार्टिल का शेर, 564 रुपे के आसपास के भाव हैं दिन की उपरी सर पर, एक व्यूजर आप फिर से शेर कीजिए कोश पर, कोल्टे पार्टिल, 9% उपर है, नई इंट्रिक के लिए ठीक है, या फिर जिनके पास हैं अपने इस टॉपलर्ट को ट्रेल करके इसे बने रहे हैं। इसे स्टॉक्स में किसी तरह का डिप में तब बाई करें। ओवरॉज सेट अप इनका पॉसिटिव हैं। जैसा आपने बताया, कुछ रिपोर्ट भी आई हैं पॉसिटिव स्टॉक्स के लिए, तो वो डेफिनिटल आज पॉसिटिव एक्ट करेंगी इसके लिए। तो 555 के आसपास भाई करें। वहां से आपके लिए 530 का स्टॉप लॉस रहेगा, और फॉम देर ओन 580 से 600 तक के अच्छा हैं और इसमें 580 रुपे, 600 रुपे तक की टार्गेट्स आप लगा के चल सकते हैं कोलते पार्टिल के लिए। सुमी जी कमिन्स जरा आप चेक कीजिए, एक बार इसार चार्ट देखिए, 3000 रुपे के आसपास के भाई देख रहे हैं, हाला कि थोड़ा से उपरी स आपको technical analysis यहां पर share करते हैं, उनका कुछ importance होता है क्योंकि कोई calculation भी करते हैं, तो same way हमने comments recommend किया था, at the levels of 2780 for the target of 2960 and 3040, तो same जो high बना, वो करीबन आपका 3050 से ही reversal हुआ था, लेकिन बिल्कुल जो भी आपने बोला, तो stock ने भी support लिया है, अपना एक ribonaki का 23.6 के support लेके reversal दिखा रहे हैं, तो बिल्कुल यहां पर अभी भी momentum बना हुआ है, किसी के पास already holding है, आप ऐसा trailing stop loss 2920 का maintain ठीजिए, और अमें लग रहा है कि stock might be अपना new high edge के तरफ moment दिखाएगा, अगर यह अपना पितला high cross कर रहा है, तो यहां पर target रहेगा 31.6 कि ठीक है, तो comments India, यहा पेट्रोनेट LNG पर भी राई दीजे देखे, ओपनिंग के बार देखते ही देखते हैं, यहां पर भी 5% की तेजी है, क्या यहां पर कोई trades हो जाना रहेंगे? निकल के आ रहा है, तो जब एक बड़ी तेजी की तैयारी है, तो मेले साब से इसको positionally trade करना चाहिए, यहां से आपको आराम से 30-40% का upside देखने को मिल सकता है, नीचे आपके stop loss भी छोटा रहेगा, 280 का. 280 के stop loss के साथ, Petronet LNG, यहां पर आप एक trade लिएगा.